जो रियल ग्रोथ होती है ना वो प्रोटोप्लाज्म के रिस्पेक्ट में होती है। अगर प्रोटोप्लाज्म का कंटेंट बढ़ रहा है तो हम उसको बोलते हैं रियल ग्रोथ। जब एक ऑर्गेनिज्म डेवलप कर रहा होता है तो उस डेवलपमेंट के दौरान वो डिफरेंट पाथवे प्रोड्यूस करता है। ट्रेकीड्स और वेसल्स का काम होता है पानी और मिनरल्स का कंडक्शन कराना। तो ये अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, लिग्निन की डिपोजिशन हो रही है, थिकनिंग हो रही है। अब यहाँ पर खूब सारे ऑक्सीजन आ जाएंगे तो क्या होगा, इस वाले साइड में ग्रोथ ज्यादा होगी, इस वाले साइड में ग्रोथ ज्यादा होगी मतलब अनइवन ग्रोथ हो रही है, that means differential growth हो रही है, और उसी डिफरेंशियल ग्रोथ की वजह से ये इधर का साइड ज्यादा ग्रो करेगा।
हेलो स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं हम अपना lecture number two of chapter plant growth and development. इससे पहले वाले lecture में बच्चों थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा था, ग्रोथ क्या होती है, Plant Growth कैसी होती है and how it is different from the animal growth. तो Plant Growth ओवरऑल हम Plant Growth की बात करते हैं तो it was continuous, जैसे हमारे में नहीं होता, हमारे में डिसकंटिन्यूअस ग्रोथ होती है, उनमें कंटिन्यूअस ग्रोथ होती है, यूनिक ग्रोथ होती है, लोकलाइज्ड ग्रोथ होती है और उनमें ओपन ग्रोथ होती है। बट हमने कुछ प्लांट पार्ट्स के बारे में भी डिस्कस किया था जिनमें क्लोज ग्रोथ होती है, that means वो झड़ जाते हैं, that means leaves झड़ जाती है यार, फ्रूट्स झड़ जाते हैं, फ्लावर्स झड़ जाते हैं, है ना। लेकिन हम ओवरऑल प्लांट की ग्रोथ को क्या बोलते हैं बच्चों, ओपन ग्रोथ। जो रियल ग्रोथ होती है ना वो प्रोटोप्लाज्म के रिस्पेक्ट में होती है। अगर प्रोटोप्लाज्म का कंटेंट बढ़ रहा है तो हम उसको बोलते हैं रियल ग्रोथ। बट उस प्रोटोप्लाज्म के कंटेंट को मेजर कर पाना इट्स वेरी डिफिकल्ट। तभी हमने इस्तेमाल किए थे कुछ इनडायरेक्ट मेजर्स। तो इनडायरेक्ट मेजर्स में हमने क्या क्या लिखा था, साइज का बढ़ना, वॉल्यूम का बढ़ना, सरफेस एरिया का बढ़ना, नंबर का बढ़ना, ये सब क्या है, ये सब ग्रोथ कहलाता है, है ना, with several examples which we have taken into consideration. इसके बाद हमने पढ़ा था फेजेस ऑफ ग्रोथ। जो पहला फेज होता है वो मेरिस्टेमेटिक फेज कहलाता है, जिसमें सेल डिवाइड करता रहता है, डिवाइड करता रहता है। उसके बाद क्या होता है बच्चों, इलोंगेशन वाला फेज, जिसमें सेल इलोंगेट करता है, वैक्यूल की साइज इंक्रीज होती है। और लास्ट में जो हमने पढ़ा था बच्चों that was differentiation, जहां पर एक सेल स्पेसिफिक हो जाता है अपने स्ट्रक्चर को लेकर ही बहुत चूजी हो जाता है, अपने स्ट्रक्चर को भी लेकर के चूजी है वो और अपने फंक्शन को भी लेकर के चूजी है। Apart from this we have covered the growth rates, one was arithmetic and one was geometric. और कंपैरेटिव स्टडी के हमने लिए पढ़ा था रिलेटिव एंड एब्सोल्यूट, कि जब हमें कंपेयर करना है तो हमें इस तरीके के ग्रोथ रेट का इस्तेमाल करना चाहिए with the NCERT examples and with the formulas, ठीक है। और हमने कंडीशंस ऑफ ग्रोथ भी पढ़े थे बच्चों की, ऑक्सीजन चाहिए, ग्रेविटी चाहिए, what it's all required growth कराने के लिए, है ना। तो इस चैप्टर का नाम है Plant Growth and Development. तो ग्रोथ की बात तो कर ली हमने प्लांट में, अब हम डेवलपमेंट की बात करेंगे, ठीक है। तो इस lecture में आपको डेवलपमेंट का टॉपिक मिलेगा और साथ ही साथ कुछ पीजीआर्स, Plant Growth Regulators, जिनको हम हार्मोन्स बोलते हैं, है ना। तो बच्चों let's get started with the very first topic of today's lecture, that is development, ठीक है। तो डेवलपमेंट से हम बहुत फेमिलियर है बच्चों, हमें पता है डेवलपमेंट क्या होता है। जैसे हम अपनी बात करें तो हम भी डेवलप हुए हैं, पहले एक बच्चे के टाइम जैसे होते हैं, फिर धीरे धीरे ग्रो करते गए, हमारी सेल डिफरेंशिएट करते गए, स्पेसिफिक होते चले गए और अब हम कह सकते हैं we are fully developed. But fully developed, अब जैसे आप अपनी स्टेज पर हो तो धीरे धीरे Development चलती रहती है, कहते हैं ना बीस बाईस साल तक Development चलती रहती है विद रिस्पेक्ट टू ब्रेन्स। कहीं कहीं तो ये भी लिखा हुआ है बच्चों कि तीस साल तक हमारा जो एक ब्रेन्स में लोब होते हैं कुछ इतने टाइम तक डेवलप करते रहते हैं, है ना। तो development is a very broad term as compare to the growth. इसीलिए हम Development को कैसे डिफाइन करते हैं, let's have a look. Development को हम बोलते हैं, just a second, it is sum total of, it is sum total of, sum total of growth, growth plus differentiation, growth plus differentiation. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको याद रखनी। जस्ट that means इसमें ग्रोथ भी है। जैसे हमने बोला ना, हम बच्चे थे तो हमारी सेल्स जो थी, हम जुवेनाइल स्टेज में थे, फिर धीरे धीरे हमने ग्रो किया तो हमारी सेल्स भी स्पेसिफिक होने लगती हैं, Differentiation शुरू हो जाता है। ये तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में शुरू हो जाता है बच्चों, हमने पढ़ा हुआ है वो एनसीईआरटी का एक डायग्राम है ना, जब हम ग्रोथ रेट पढ़ रहे थे। तो ग्रोथ और Differentiation दोनों हो जाए तब हम कहते हैं Development हो रही है। अब Development है क्या? Development में वो सारे चेंजेस आते हैं बच्चों, लिखेंगे Development क्या है, all the sequential changes, sequential changes that organism, organism undergo. Sequential changes क्यों बोल रहे हैं बच्चों? क्योंकि वो चेंजेस सीक्वेंस में हो रहे हैं। ठीक है, हम ऐसे ही तो इतने बड़े नहीं बन गए ना, हमारे भी बहुत सारे चेंजेस हुए तब आपको जाकर के इतना बड़ा प्राणी दिखाई दे रहा है, है ना। जैसे प्लांट में देख लो, प्लांट इतना बड़ा थोड़ी हो जाता है, पहले बच्चा वाला प्लांट होता है, वो बच्चा वाला प्लांट कहाँ से बना है बच्चों? एक सीड से बना है, है ना। तो क्यों ना फटाक से आपको वो सारे चेंजेस दिखा दे, वो सीक्वेंस दिखा दे जो प्लांट में Development के दौरान चलता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल प्लांट की शुरुआत कहाँ से होती है? सीड है, सीड डाल दिया, ठीक है, सीड डाल दिया कहाँ पर? सॉइल में डाल दिया। तो फिर सीड क्या करता है बच्चों? जर्मिनेट कर जाता है। जर्मिनेशन का मतलब क्या है? जैसे ये सीड है, ठीक है, तुमने ये सॉइल में डाला, अब तुम क्या करते हो, तुम एक्सपेक्ट करते हो जर्मिनेट करे, तो सीड जर्मिनेट कैसे करता है? ये बनाता है, ये ऊपर जो निकलता है उसको हम क्या बोलते हैं? प्लूम्यूल, ठीक है। और प्लूम्यूल आगे जाके क्या बनाता है? शूट, इसलिए हम इसको बोलते हैं बच्चों फ्यूचर शूट। और नीचे की तरफ ये क्या निकालता है? रेडिकल।
है ना। रेडिकल आगे जाके क्या बनाता है? रूट। तो हम इसको बोलते हैं फ्यूचर रूट। तो आप देखो सीड जब प्लूम्यूल और रेडिकल निकाल ले, दैट मीन सीड जर्मिनेट कर चुका है। तो Development में पहला ये वाला प्रोसेस हो गया। उसके बाद सीडलिंग, ठीक है, उसके बाद ये ग्रो करेगा तो किस फेज में जाएगा? Juvenile phase. तुम प्लांट को देखे कैसे कहोगे जुवेनाइल है? जब फ्लावर नहीं निकला है, ठीक है, फ्लावर नहीं निकला है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चों, प्लांट के केस में जुवेनाइल से बेहतर वर्ड वेजिटेटिव फेज है, ठीक है। वेजिटेटिव फेज का मतलब है उस टाइम पर ये मैच्योर नहीं है, रिप्रोडक्शन के लिए बिल्कुल मैच्योर नहीं क्योंकि फ्लावर नहीं बना है। जब एक प्लांट में, एक पौधे में फ्लावर लग जाए, दैट मीन्स प्लांट मैच्योर हो चुका है। और मैच्योरेशन का रिजल्ट क्या होता है? फ्लावरिंग। फ्लावरिंग को हम क्या बोलते हैं? Flower they are said to be sex organ of the flowering plant. और सेक्स ऑर्गन क्या कराते हैं बच्चों? सेक्स ऑर्गन कराते हैं sexual reproduction. That means flowering अगर दिखाई दे रही है, फ्लावर एक प्लांट में दिखाई दे रहा है, तो वही सबूत है, ये सबूत है किसका? कि प्लांट सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर चुका है, ठीक है। तो हम इसको क्या बोलेंगे? हम इसको बोलेंगे रिप्रोडक्टिव फेज। क्या बोलेंगे बच्चों? Reproductive phase. उसके बाद ये फ्लावर हम पढ़ेंगे बच्चों, जब मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे तो चेंजेस पढ़ेंगे कि फ्लावर का कौन सा हिस्सा किसमें कन्वर्ट हो जाता है। तो ओवरी किसमें कन्वर्ट हो जाती है? फ्रूट में। ओव्यूल इसके अंदर होता है तो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? सीड में। फिर वो सीड गिर करके दोबारा से सॉइल में आती है, है ना। जैसे टमाटर खाते हैं यार हम, टमाटर खराब है, सड़ जाता है, तो हम क्या करते हैं, जैसे कुछ कुछ लोगों को गार्डनिंग करना बहुत पसंद है, तो वो टमाटर को डस्टबिन में डालने के बजाय वो अपने गार्डन में डाल देते हैं, तो उसमें सीड तो है ना यार, तो सीड से क्या आ जाता है? नया टमाटर का पौधा, है ना। तो फ्लावर आगे जाकर के फ्रूट और सीड बनाएगा, ठीक है, उससे सीड फॉर्मेशन होगी। सीड फॉर्मेशन के बाद अगर वो सीड चला जाए सॉइल में तो उससे नया प्लांट आ जाएगा, है ना। ये साइकिल दोबारा से रिपीट होने लगेगी और प्लांट अपने बुढ़ापे वाले स्टेज की तरफ चला जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? सेनेसेंस। ये रिप्रोडक्शन के बाद वाली फेज है बच्चों, इसको हम क्या बोलते हैं? पोस्ट रिप्रोडक्टिव फेज। क्या बोलते हैं बच्चों? पोस्ट रिप्रोडक्टिव फेज, ठीक है। जुवेनाइल वाले को हमने क्या बोला? वेजिटेटिव फेज बोला, ठीक है। ये रिप्रोडक्शन से पहले है तो हम इसको और नाम दे सकते हैं, that is pre reproductive phase. तो आप देख सकते हो कितने सारे चेंजेस हैं जो चल रहे हैं जब एक प्लांट कहां से अपनी शुरुआत कर रहा है, सीड से, और कहां तक हम जा रहे हैं, बुढ़ापे तक, है ना, एजिंग तक। सेनेसेंस का मतलब होता है एजिंग। तो इस तरीके के Development बच्चों हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर चलते हैं, and during this development process growth भी हो रही है and certain cells they are getting differentiated to perform specific function, ठीक है। तो ये मतलब होता है बच्चों, ये मतलब होता है एक डेवलपमेंटल प्रोसेस का, ठीक है।
ओके, सो आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बढ़ते हैं। After this developmental thing, if I go by NCERT, तो एनसीईआरटी में कुछ और इंपॉर्टेंट बातें कही गई हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये डायग्राम दिया हुआ है, तो इस डायग्राम में इन्होंने स्टेजेस ऑफ Development बताए हैं, ठीक है। चलो इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लेते हैं because this is the NCERT flow chart which is there. तो यहाँ पर देखो स्टार्टिंग कहाँ से की गई है, हमने डिस्कस किया है बच्चों, प्लांट के पास एबिलिटी होती है, है ना, कि वो ग्रोथ कंटिन्यूअस रख सकते हैं थ्रू आउट देयर लाइफ स्पैन। ऐसी एबिलिटी उनके पास क्यों है? क्यों? क्योंकि there is a presence of one cell which is known as meristematic cell. Meristematic cell वैसे सेल होते हैं जो कंटिन्यूअसली डिवाइड करते रहते हैं, है ना। कंटिन्यूअसली डिवाइड करने का मतलब है वो कौन से फेज में होते हैं? सेल साइकिल वाले में। जैसे यार हमने भी तो सेल साइकिल पढ़ रखी है ना बच्चों, हमने सेल साइकिल को बहुत सारे फेजेस में डिवाइड किया हुआ था, ठीक है। जी वन, एस, जी टू, ये कौन सा फेज था? इंटरफेज था। और फिर एक एम फेज था जहां पर वो डिवाइड कर जा रहे थे। तो होता क्या है, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये एक सेल है, ये सेल साइकिल में गया गया इंटरफेज होते हुए एम फेज से निकल के दो डॉटर सेल में डिवाइड करके आ गया। अब ये मेरिस्टेमेटिक सेल है, मतलब कंटिन्यूअस डिवीजन में है, तो ये सेल दोबारा से कहाँ आ जाएगा? जी वन में। ये दोबारा से क्या करेगा बच्चों? डिवाइड करेगा, फिर से दो डॉटर सेल बनाएगा, है ना। तो जब डिवीजन होती है तो आपको पता है सेल अपने आप को प्रिपेयर करता है। प्रिपेयर मतलब सेल की ग्रोथ होती है। तो सेल का ग्रोथ का मतलब है साइटोप्लाज्म का ग्रोथ होना, है ना, न्यूक्लियस की साइज इंक्रीज होना, न्यूक्लियस का ग्रोथ होना। तो ओवरऑल क्या हो रहा है यार, माइटोकॉन्ड्रिया भी डबल हो जाता है, सेंट्रियोल, सेंट्रो, तुम्हारा जो सेंट्रो, सॉरी सेंट्रियोल एंड सेंट्रोस्फीयर जो सेंट्रोप्लाज्म होता है, सॉरी, ठीक है। इसके अलावा गोल्जी डबल हो जाता है, ट्यूबुलिन प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। तो हो क्या रहा है ओवरऑल, प्रोटोप्लाज्मिक कंटेंट में इजाफा हो रहा है ना, प्रोटोप्लाज्मिक कंटेंट इंक्रीज हो रहा है। तो जब प्रोटोप्लाज्मिक कंटेंट इंक्रीज होता है, ऐसी ग्रोथ को हम क्या बोलते हैं बच्चों? प्लाज्मा, प्लाज्मेटिक ग्रोथ। और ये ग्रोथ कब होगी बच्चों? जब एक मेरिस्टेमेटिक सेल कंटिन्यूअस क्या होगी? डिवीजन में होगी, सेल साइकिल में होगी। तो देखो यहाँ पर भी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि एक मेरिस्टेमेटिक सेल है, वो बार बार डिवाइड करे, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है ना, ये वाला सिर्फ साइकिल देखो, आगे मत जाओ अभी, सिर्फ ये वाला साइकिल देखो, तो बार बार ये सेल डिवीजन में है, that means it is under cell cycle, वो सेल साइकिल से अभी बाहर नहीं निकल रही है। तो वो क्या कर रही है, अपने प्रोटोप्लाज्म के कंटेंट को, अपने प्रोटोप्लाज्म के कंटेंट को इंक्रीज कर रही है, ठीक है। और ऐसी ग्रोथ को हम क्या बोलते हैं? प्लाज्मेटिक ग्रोथ। बट हमने ये भी तो पढ़ा था बच्चों कि एक सेल है, ठीक है, वो बार बार डिवाइड कर रही है, बट जब उसको अपना स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करना होता है, चूजी बनना होता है, स्पेसिफिक होना होता है, स्पेशलाइज होना होता है, तो वो जी वन छोड़ करके कहाँ आ जाती है? जी नॉट स्टेज में, जिसको हमने इनएक्टिव स्टेज कहा था, ठीक है। और इस प्रोसेस को क्या कहा था, जब कोई एक सेल सेल साइकिल को एग्जिट करके बाहर आ जाती है, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Dedifferentiation. तो एक मेरिस्टेमेटिक सेल चाहे तो सेल साइकिल और डिवीजन में रह सकती है बार बार, और चाहे तो वो जी नॉट में जाकर के अपने आप को डिफरेंशिएट कर सकती है। अपार्ट फ्रॉम दिस यार, एक मेरिस्टेमेटिक सेल, हमने जोन्स पढ़े हुए हैं, हमने फेजेस पढ़े हुए हैं, तो हमने पढ़ा था कि मेरिस्टेमेटिक सेल के बाजू में कौन सी सेल होती है, कौन सा फेज चलता है, एनलार्जमेंट वाला चलता है, जिसमें क्या होता है, सेल्स एनलार्ज होते हैं। तो एक और फंक्शन होता है, दे अंडरगो एक्सपेंशन, मतलब दे अंडरगो इलोंगेशन। और इलोंगेशन के बाद कौन सा फेज हमने पढ़ा था, इलोंगेशन के बाद हमने फेज पढ़ा था मैच्योरेशन, ठीक है। और मैच्योरेशन का रिजल्ट क्या होता है बच्चों, मैच्योर सेल। और एक मैच्योर सेल फिर क्या कर जाएगा, सेनेसेंस में चला जाएगा। सेनेसेंस का मतलब क्या होता है, सेनेसेंस का मतलब होता है बच्चों एजिंग, ठीक है। और एजिंग के बाद अल्टीमेटली उस सेल की क्या हो जाएगी, उस सेल की हो जाएगी डेथ। तो ये एक डेवलपमेंटल प्रोसेस है with respect to a plant cell which is there in the NCERT. तो जो नोट करने वाली चीज है वो ये है कि Dedifferentiation होने से पहले एक सेल की एक्सपेंशन शुरू हो जाती है, एज यू कैन सी, है ना। और मैच्योरेशन से पहले तुम्हें देखो ये Dedifferentiation यहाँ से शुरू शुरू हो रहा है, मैच्योरेशन यहाँ से शुरू हो रहा है, है ना। दैट मीन्स Dedifferentiation काफी हद तक पहले शुरू हो जाता है, उसके बाद हमारा चलता है, मतलब Dedifferentiation आधा पहुंच जाता है तब हमारा चलता है maturation, which results in the formation of mature cell, ठीक है। अब एनसीईआरटी ने एक और बात कही हुई है बच्चों, और वो ये है कि जब एक ऑर्गेनिज्म डेवलप कर रहा होता है तो उस Development के दौरान वो डिफरेंट पाथवे प्रोड्यूस करता है, ठीक है, डिफरेंट पाथवेज को एडॉप्ट करता है to produce different plant structures. ऐसा क्यों होता होगा यार? क्योंकि Development इन्वायरमेंट से इन्फ्लुएंस होती है। जिस हिसाब का इन्वायरमेंट होगा यार, उस हिसाब का Development होगा। क्यों मम्मी पापा हमेशा ऐसा सिखाते हैं कि अपनी कंपनी अच्छी रखो, अपना इन्वायरमेंट अच्छा रखो? Because environment has that role of influencing, है ना। सिमिलर इन्फ्लुएंस आप देखोगे प्लांट के Development में भी, ठीक है। आओ उसको पढ़ते हैं बच्चों, आओ पढ़ते हैं उसको, ठीक है। एनसीईआरटी लाइन में है तो हम पढ़ेंगे, तो लिखा हुआ है बच्चों कि जो Development का प्रोसेस होता है वो हमेशा स्ट्रेट नहीं होता, ठीक है। That is not always straight, मतलब फिक्स नहीं है। फिक्स क्यों नहीं है अभी समझोगे आप। प्लांट क्या शो करते हैं? Plant they show plasticity, which means the ability of plant to follow different pathway and produce different structure in response to environment. ये क्यों डिफरेंट पाथवे फॉलो कर रहे हैं यार? ये डिफरेंट पाथवे इसलिए फॉलो कर रहे हैं क्योंकि इनका इन्वायरमेंट अलग अलग है यार। अगर इन्वायरमेंट अलग अलग होगा तो रास्ता भी अलग अलग होगा। जैसे सबका पढ़ने का और पढ़ाने का तरीका अलग अलग है, है ना। पढ़ा भले एक सब्जेक्ट रहे हो, आप अपने दोस्त से आपको लगता है आप बेटर परफॉर्म कर रहे हो, बिकॉज हो सकता है आप स्मार्ट स्टडी कर रहे हो, है ना, आप हार्ड वर्क कर रहे हो, आपका दोस्त ना कर रहा हो। पढ़ना आपको एक ही, एम आपका एक ही है, but you are following a different pathway, जिसकी वजह से you will have a different result, different conclusion. Getting my point? तो उसको हम बोलते हैं बच्चों प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी का, प्लास्टिसिटी का जो हम बेस्ट एग्जाम्पल पढ़ेंगे वो बेस्ट एग्जाम्पल होता है, वो बेस्ट एग्जाम्पल है हेटेरोफिली। क्या एग्जाम्पल है? हेटेरोफिली। अब नाम से आपको समझ में आ रहा होगा, हेटेरो का मतलब होता है डिफरेंट, फिली का मतलब होता है लीव्स, ठीक है। तो चलो मैं डिफाइन कर देती हूँ बच्चों, what is heterophylly? Presence of, presence of different form of leaves, different form of leaves on same plant species. देखो अगर मैं दो अलग-अलग पेड़ की बात करूंगी तो ऑब्वियसली लीव्स अलग-अलग होंगे। अगर मैं आम के पेड़ की बात करूं और नीम के पेड़ की बात करूंगी तो आप सोचोगे कि मैम आम के पेड़ की पत्ती अलग होती है और नीम के पेड़ की पत्ती अलग होती है, obviously because they are two different species, they are totally two different species. यहां पर हम दो अलग लीव्स की बात कर रहे हैं एक प्लांट के अंदर, एक प्लांट के रिस्पेक्ट में, उस फिनोमिना को हम हेट्रोफिली बोलते हैं। जैसे धनिया है ना, धनिया हमारे सबके घर में आती है, फ्लेवर ऐड करती है, हम सबको पसंद है बहुत सारे धनिया, बहुत सारा धनिया सब्जियों में डाल के खाना। तो आप कभी नोटिस करना यार, कभी नोटिस कर लेना किचन में जा करके, आदत नहीं है हमारी बट नोटिस कर लेना। तो आप देखोगे कभी-कभी पत्तियों की जो साइज होती है वो बड़ी होती है, कभी-कभी ठीक-ठाक होती है और कभी बहुत छोटी होती है। तो वो पत्तियों एक ही स्पीशीज की है coriander, but they have a different structure. और ये डिफरेंट स्ट्रक्चर क्यों है? ये डिफरेंट स्ट्रक्चर इसलिए है क्योंकि उनका पाथवे अलग है विद रिस्पेक्ट टू Development. एक जो छोटी-छोटी है वो जुवेनाइल स्टेज में है, इसीलिए उसकी जो लीफ की साइज है वो छोटी है। देखो इसका एग्जाम्पल समझने के लिए हम इसकी बात करते हैं, ठीक है। ये देखो यहां पर ये जो ए डायग्राम है, ये ए डायग्राम किसका है? पेन चेंज कर रही हूं बच्चा, लक्सपुर का। किसका है? लक्सपुर का। ये तुम्हें थोड़ा धनिया जैसा लग रहा है, ठीक है, ये हम लक्सपुर का एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो धनिया करके इमेजिन कर सकते हो, ठीक है। और बी वाला जो डायग्राम है बच्चों, बी वाला डायग्राम बटर कप का है।
किसका है? बटर कप का है। तो आप एक चीज देखो, आप यहां पर अगर देख रहे हो जुवेनाइल और एडल्ट में, तो यहां पर ये जुवेनाइल स्टेज में है, इसीलिए इनकी लीव्स भी छोटी हैं बच्चों की तरह। यहां पर ये अपने एडल्ट स्टेज में है, इसलिए लीफ का साइज भी बड़ा है। मतलब आप देखो प्लांट सेम था, स्पीशीज सेम है दोनों में, दोनों लीफ किसकी है? लक्सपुर की है, बट दोनों का जो स्ट्रक्चर है लीफ का वो अलग-अलग है। और इसी फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं? हेट्रोफिली बोलते हैं। यहां पर ये अलग-अलग क्यों है? क्योंकि इनका स्टेज अलग है Development का, ये जुवेनाइल वाली है, ये एडल्ट वाली है। तो जब Development के रिस्पेक्ट में हेट्रोफिली नजर आती है तो ऐसे हेट्रोफिली को क्या बोलते हैं बच्चों? डेवलपमेंटल हेट्रोफिली। क्या बोलते हैं बच्चों? डेवलपमेंटल हेट्रोफिली। ठीक है, जिसका एग्जाम्पल एनसीईआरटी में लक्सपुर दिया हुआ है और एग्जाम्पल दिया हुआ है दैट इज कॉटन, और साथ ही साथ धनिया वाला एग्जाम्पल दैट इज कोरिएंडर। ये सारे में आपको जो बच्चे वाली लीफ होगी वो छोटी दिखाई देगी, जुवेनाइल बड़ी वाली, एडल्ट वाली बड़ी दिखाई देगी। तो ऐसे हेट्रोफिली को डेवलपमेंटल बोलते हैं। अब इनमें क्या हो रहा है बच्चों, ये टेरेस्ट्रियल वाली हैं। कैसी है? टेरेस्ट्रियल वाली, और ये पानी वाली हैं। है एक ही स्पीशीज की, वो स्पीशीज कौन है? बटरकप। वो बटरकप जो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में मिलता है उसका शेप ऐसा है, वो बटरकप जो पानी में मिलता है उसका शेप ऐसा है। तो आप देखो दो अलग-अलग पत्तियों का स्ट्रक्चर हो गया, हेट्रोफिली। इस फिनोमिना को क्या बोलते हैं? प्लास्टिसिटी। और ये फिनोमिना क्यों हुआ आया? क्योंकि इन्वायरमेंट अलग-अलग था, एक पानी वाला इन्वायरमेंट है एक्वेटिक और एक टेरेस्ट्रियल। तो जब इन्वायरमेंट की वजह से इन्फ्लुएंस हो, ऐसे हेट्रोफिली को हम क्या बोलते हैं बच्चों? ऐसे हेट्रोफिली को हम इन्वायरमेंटल हेटेरोफिली बोलते हैं, इन्वायरमेंटल हेटेरोफिली। तो we can write what? Due to, due to different environment, due to different environment. ठीक है, तो आपने याद रखना है बच्चों, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि प्लास्टिसिटी क्या होता है। एक ऑर्गेनिज्म अपने लाइफ में डिफरेंट पाथवे अडॉप्ट करके डिफरेंट स्ट्रक्चर प्रोड्यूस कर सकता है। वो डिफरेंट पाथवे क्यों होगा, वो डिफरेंट स्ट्रक्चर क्यों होगा, उसके दो वजह हैं। एक, डेवलपमेंटल प्रोसेस अलग होगी तो डिफरेंट स्ट्रक्चर मिल सकता है, और एक इन्वायरमेंट अलग होगा तो भी डिफरेंट स्ट्रक्चर मिल सकता है। Development वाले से अलग मिलेगा तो डेवलपमेंटल हेट्रोफिली बोलते हैं, इन्वायरमेंट से अगर हमें अलग तरीके के लीव्स बोलेंगे तो इन्वायरमेंटल बोलेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरा एक पर्टिकुलर स्किन है, स्किन कलर है, ठीक है। अब इस स्किन कलर, जो भी कलर है मेरा, अब मैं इस स्किन कलर के साथ कहीं अफ्रीका ऐसे ट्रॉपिकल कंट्रीज में चले जाऊँ जहां पर बहुत गर्मी होती है, जहां पर टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है। अभी मेरा जीन वही है, क्योंकि आप पढ़ोगे ट्वेल्थ क्लास में बच्चों कि जो जीन होता है ना वही हमारा स्किन कलर डिटरमाइन करता है, एक्स वाई जेड जो भी स्किन कलर हो। That means मेरे पास जो जीन है उसके मुताबिक का मुझे स्किन कलर मिल रहा है, ओके नो प्रॉब्लम। बट मैं इसी जीन के साथ, इसी जीन के साथ जो ये स्किन कलर दे रहा है, मैं फॉर एग्जाम्पल साउथ अफ्रीका जाकर के बस जाऊं, प्रचंड गर्मी है ना, दस साल पंद्रह साल के लिए वही रह रही हो, तो क्या ये मेरा स्किन कलर वही रहेगा? नहीं, है ना। जीन वही था, जीन वो इंडिया वाला ही था, बट उस जीन को किसने इन्फ्लुएंस कर दिया? उस जीन को इन्फ्लुएंस कर दिया इन्वायरमेंट ने। तो ये हम स्किन कलर क्या है, हमारा फिनोटाइप है वो। फिनोटाइप मतलब फिजिकल अपीयरेंस, है ना। तो जो फिनोटाइप होता है ना बच्चों, वो हमेशा इन्वायरमेंट से इन्फ्लुएंस हो सकता है। जैसे फिनोटाइप मतलब बाहरी रूप, तो इनका ये बाहरी रूप ही था, तो बाहरी रूप को इन्वायरमेंट ने इन्फ्लुएंस कर दिया, that is why environmental heterophily. ठीक है, क्लियर है। अब हम बात करेंगे बच्चों, डेवलपमेंटल भी हमने समझ लिया है। अब हम पढ़ेंगे, जैसे हमने पढ़ा था ना कि ग्रोथ को बहुत सारे फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, उसी तरीके से हम पढ़ेंगे Development को कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट कर सकते हैं। तो यहां पर देखो लिखा हुआ है एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स होते हैं, और एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स में क्या लिखा हुआ है, लाइट, टेम्परेचर, ऑक्सीजन, न्यूट्रिशन। ये हमने ग्रोथ के लिए भी सेम पढ़ा था, रीजन भी सेम है, ठीक है। जो अलग है वो है कि इंट्रिंसिक फैक्टर्स। इंट्रिंसिक फैक्टर्स का मतलब क्या है बच्चों, इंटरनल फैक्टर्स। और इंटरनल फैक्टर्स का मतलब क्या होता है, वो फैक्टर्स जो प्लांट में ऑलरेडी मौजूद हैं, प्लांट में ऑलरेडी मौजूद है। तो प्लांट के अंदर क्या मिलेगा बच्चों, प्लांट के अंदर एक फैक्टर हम बोलते हैं कि इंट्रिंसिक में भी दो टाइप है, एक है इंट्रासेल्युलर या एक है इंटरसेल्युलर। एक क्या होता है इंटरसेल्युलर, जैसे सेकेंड बच्चों, एक होता है हमारा, जस्ट सेकेंड, एक होता है इंट्रासेल्युलर और एक होता है बच्चों इंटरसेल्युलर। तो नाम से हमें समझ में आ रहा है इंट्रा का मतलब क्या होता है, वो factor which is already present within the cell. और सेल के अंदर क्या है सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो उसके ग्रोथ को इन्फ्लुएंस कर सकता है, Development को इन्फ्लुएंस कर सकता है, that is the genetic material, DNA. DNA के पास जीन है, तभी तो हम बोलते हैं यार कि तुम्हारे दादाजी का हाइट बहुत अच्छी है इसलिए तुम्हारे पास वो हाइट आई है, है ना। That means gene का ट्रांसफर हुआ है, वो जीन उसके पास भी आया है, तो जीन रिस्पॉन्सिबल है, है ना। तो इंट्रासेलुलर फैक्टर्स में सारे के सारे तुम्हारे जेनेटिक फैक्टर्स आ जाएंगे, ठीक है, और एक होता है इंटरसेलुलर। इंटर का मतलब क्या होता है? बिटवीन सेल। और बिटवीन सेल का मतलब क्या है? कोई ना कोई ऐसा केमिकल है जिसका ट्रांसपोर्ट हो रहा है सेल के बीच में, सेल में, और वो Development को इन्फ्लुएंस कर रहा है। और वो केमिकल में हमें किसका नाम पढ़ना है बच्चों? पीजीआर, जिसको हम बोलते हैं Plant Growth Regulator। तो एक्सट्रिंसिक में ये सारे फैक्टर्स है, इंट्रिंसिक में एक जेनेटिक फैक्टर है जो हमें पता है जीन कैसे इन्फ्लुएंस करता है, और डिटेल हमें एक दूसरे चैप्टर में पढ़ना है। इस चैप्टर में we are particularly concerned with intercellular factor, जिसमें हम डिस्कस करेंगे बच्चों what are PGRs. PGRs are plant growth regulator. Understood? चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों, आ जाते हैं कि what are plant growth regulators. ठीक है, इनको शॉर्ट फॉर्म में अभी हमने क्या पढ़ा? इनको शॉर्ट फॉर्म में हमने पढ़ा पीजीआर्स। ठीक है, Plant Growth Regulator, plant के ग्रोथ को रेगुलेट करते हैं। ठीक है, जैसे अब इनके बारे में एक एक एनसीईआरटी बातें लिखते हैं। They are small, ठीक है भैया, they are simple molecule, simple molecule with diverse, diverse chemical, chemical composition. जैसे यार आप बहुत सारे हार्मोन्स पढ़ते हो जो हमारे शरीर में बहुत सारी चीजें कराते हैं, है ना, तो आपको पता है सबका नेचर वर्क करने का और केमिकल कॉम्पोजिशन क्या होता है वो अलग-अलग होता है। सिमिलरली प्लांट्स में जो ग्रोथ और Development पे, अ, असर करते हैं, जो कराते हैं, वो पीजीआर्स हैं। तो पीजीआर एक छोटे सिंपल मॉलिक्यूल होते हैं और जो अलग-अलग कॉम्पोजिशन के बने होते हैं। जैसे आप पढ़ोगे तो आप पढ़ोगे Auxin इंडोल डेरिवेटिव है, जिबरेलिन किससे बना हुआ है, टर्पीन डेरिवेटिव है, तो सबका अलग-अलग नेचर होगा ऑब्वियसली, डिफरेंट केमिकल कॉम्पोजिशन। ठीक है, इसके बाद they are also required in small amount. जैसे हार्मोन्स, एनिमल हार्मोन्स आप पढ़ते हो वो भी स्मॉल मात्रा में ही चाहिए अपना काम करने के लिए। So they are also required in small amount. ठीक है, और क्योंकि जैसे हम, जैसे मैं बार बार ही कह रही हूँ ना, जैसे हार्मोन्स हैं, जैसे हार्मोन्स हैं, तो क्योंकि इनको हार्मोन से रिलेट किया गया है, अब ये हार्मोन्स क्योंकि प्लांट्स में मिलते हैं इसीलिए इनको क्या बोल दिया जाता है बच्चों, they are also called as, they are also called as plant hormones, plant hormones, या हम इसको क्या बोलते हैं, प्लांट्स के लिए वर्ड हम क्या इस्तेमाल करते हैं, फाइटो, तो इनको फाइटो हार्मोन्स बोलते हैं, या इनको हम Plant Growth Substances भी बोलते हैं। सब एनसीईआरटी में है।
देखो मैं इनको नहीं बोल रही कि इनको प्लांट हार्मोन बोलो, बहुत सारी किताबों में ये भी लिखा हुआ है कि प्लांट हार्मोन कहना, हार्मोन वर्ड इस्तेमाल नहीं करना चाहिए इसके लिए, क्योंकि थोड़ा डिफरेंसेस होता है। बट हम किसको मानते हैं यार, हम तो बहुत प्यार करते हैं अपनी एनसीईआरटी को, है ना। तो एनसीईआरटी क्योंकि इनके लिए hormone, plant hormone, phyto hormone word का इस्तेमाल करती है, तो हम भी यूज करेंगे यार, ठीक है। So they are called as plant hormones, phyto hormones या प्लांट ग्रोथ सब्सटेंसेस। अब हमें पढ़ना है कि पीजीआर्स के कैटेगरीज क्या क्या हैं, ठीक है। आओ चलो देखते हैं बच्चों, what are the different categories, ठीक है, what are the different categories. Okay, तो इनमें जो कॉम्पोजिशन है, देखो अभी हमने पढ़ा ना कि बहुत सारे पीजीआर्स हो सकते हैं अलग अलग कॉम्पोजिशन के, ठीक है। तो इसमें आपको फाइटो हार्मोन्स कौन कौन से दिखाई देंगे, ये देखो, ये है इंडोल एसिटिक एसिड, ये है इंडोल ब्यूटारिक एसिड। तो ये किसके बारे में बता रहा है, ये Auxin के बारे में बता रहा है। Auxin is one of the phyto hormone, किससे बना हुआ है, इंडोल के प्रोडक्ट से, इंडोल के कंपाउंड से। फिर एक होता है जिब्रेलिक एसिड या जिब्रेलिन, शॉर्ट फॉर्म में इसको जीएस लिखते हैं। ये किससे बना होता है, टर्पीन से या टर्पिनॉइड से, ठीक है। फिर हमारा होता है एन सिक्स फर्फ्यूराइल अमीनोप्यूरिन या इसको काइनेटिन बोलते हैं, इसको हम बच्चों साइटोकाइनिन बोलते हैं। ये साइटोकाइनिन के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। और ये किससे बना हुआ है, कॉम्पोजिशन क्या है आपने याद रखना पड़ेगा, एडेनिन डेरिवेटिव, ठीक है। फिर इथाइलिन, ये फॉर्मूला तो आपको केमिस्ट्री में भी पढ़ते हो, ये एक गैशियस हार्मोन है, ठीक है। फिर है एब्सिसिक एसिड, ये किसका बना होता है बच्चों, डेरिवेटिव ऑफ कैरोटिनॉइड्स। तो आप देख सकते हो हमें पांच पीजीआर्स, पांच फाइटो हार्मोन्स पढ़ने हैं और इनके इस साइड पर डिफरेंट केमिकल कॉम्पोजिशंस भी लिखे हुए हैं, ठीक है। तो हम एक एक करके केमिकल्स सारे फाइटो हार्मोन्स पढ़ेंगे, but before that let me take one very important topic. Okay, सबसे पहले हम पढ़ते हैं यार, एक सेकेंड, सबसे पहले हम पढ़ते हैं एक एनसीईआरटी टॉपिक है। हार्मोन शुरू करने से पहले I just want कि वो खत्म हो जाए। वो कौन सा टॉपिक है बच्चों, Differentiation, Differentiation. फिर एक वर्ड दिया हुआ है Dedifferentiation, Dedifferentiation. ये हम टॉपिक कवर कर लें, उसके बाद हम चलेंगे हार्मोन्स की तरफ, ठीक है। उसके बाद एक होता है बच्चों Redifferentiation, Redifferentiation, ठीक है। ये टॉपिक यार एनाटॉमी में भी आपको काम आएगा, ठीक है। ये टॉपिक आपको एनाटॉमी में भी काम आएगा, सुनना कैसे। स्टार्ट करते हैं हम, स्टार्ट करते हैं लाइफ, जैसे हम बोलते हैं जाइगोट है, जाइगोट डिवाइड करता है तो एम्ब्रियो बनता है, एम्ब्रियो आगे डिवाइड करता है, that means embryo वाली स्टेज में कोई डिवाइडिंग सेल है, तो वो सेल जो एम्ब्रियो स्टेज पर है हम उसको क्या बोलते हैं, प्रो एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम, ऐसे लिखो, ऐसे लिखो, जस्ट अ सेकेंड, ऐसे लिखना, एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम, एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम, या हम इसको बोलते हैं प्रो मेरिस्टेम। अब यही है जो आगे जाकर के सारा काम करेगी। अब देखना कैसे क्या होता है, ये स्टेज पढ़ना बहुत जरूरी है बच्चों, बहुत बेसिक है जो आपको आगे के चैप्टर्स में भी काम आएगा। सबसे पहले क्या होता है, इस, इस मेरिस्टेम से जो मेरिस्टेम बनता है उस मेरिस्टेम को हम बोलते हैं प्राइमरी मेरिस्टेम, प्राइमरी मेरिस्टेम। तो प्राइमरी मेरिस्टेम को कैसे डिफाइन करोगे? प्राइमरी मेरिस्टेम को आप डिफाइन करोगे वो सेल जो डायरेक्टली किससे बन रही है, एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम से बन रही है। किससे बन रही है? एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम से बन रही है। तो इसमें कौन-कौन से आ जाते हैं एग्जाम्पल बच्चों? उस दिन मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताए थे। इसमें आपको याद रखना है एपिकल मेरिस्टेम, एपिकल मेरिस्टेम, और क्या हो गया बच्चों, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। ये सारे क्या हैं? प्राइमरी मेरिस्टेम है, प्राइमरी मेरिस्टेम है। मेरिस्टेम्स होते क्या हैं? They are dividing cells, they are dividing cells. क्या इनका कोई स्पेसिफिक फंक्शन है? नहीं, there is no specific function. क्यों? स्पेसिफिक फंक्शन तो तब होता ना जब ये Differentiation का रिजल्ट होते। Differentiation का रिजल्ट नहीं है। जब ये बार बार डिवाइड कर रहे हैं that means ये जी नॉट में नहीं जा सकते। जी नॉट में जाते तो स्पेसिफिक फंक्शन आता, अभी नहीं है। फिर क्या होता है, फिर अभी हमने पढ़ा ना कि मेरिस्टेमेटिक सेल जब तक चाहे डिवाइड कर सकता है, जब मूड करेगा जी नॉट में जा सकता है, और जी नॉट में जाने वाले प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, Differentiation. तो आओ चलते हैं यार आगे के प्रोसेस में चलते हैं। जब मेरिस्टेमेटिक सेल, एक सेकेंड, तो एरो थोड़ा इधर लगाते हैं, हाँ, जब मेरिस्टेमेटिक सेल डिवाइड करना बंद कर दे, ध्यान से सुनते रहना, ठीक है, डिवाइड करना बंद कर दे तो वो बनाता है प्राइमरी मेरिस्टेम। जब डिवाइड करना बंद करेगा तो वो बनाएगा प्राइमरी परमानेंट टिश्यू। क्या बनाएगा? Primary permanent tissue. ध्यान से सुनते रहना तब समझ में आएगा, ठीक है। लिख दिया। ये किससे बना? जब प्राइमरी मेरिस्टेम ने क्या किया बच्चों, जब प्राइमरी मेरिस्टेम ने Differentiation शो किया। क्या शो किया? Differentiation. Differentiation में क्या होता है? Differentiation में दो चीज होगी, Differentiation में दो चीज होगी। Number one, loss of division. अब ये डिवाइड नहीं कर सकते, अब ये जो प्राइमरी परमानेंट टिश्यू बन के आए हैं ना, अब there will be no activity of division, तो इनका काम क्या होगा? स्पेसिफिक फंक्शंस को परफॉर्म करना। That means gain of, that means gain of specialization, gain of specialization, ठीक है। तो याद रखना है कि प्राइमरी परमानेंट टिश्यू किससे बनते हैं, किस प्रोसेस से बनते हैं? Differentiation से बनते हैं। कौन Differentiation में जाता है? Primary meristem. और कौन कौन से प्राइमरी परमानेंट टिश्यू होंगे बच्चों, याद करना। प्राइमरी परमानेंट टिश्यू के नाम है, सबके आगे प्राइमरी लगा होगा, primary xylem, primary phloem, primary medullary rays. अभी आपको कुछ नाम थोड़े अननोन लग रहे होंगे क्योंकि आपने एनाटॉमी वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है, बट डोंट वरी, सब क्लियर हो जाएगा। प्राइमरी मेडुलरी रेज, ये सारे तुम्हारे क्या हैं बच्चों? ये सारे हमारे प्राइमरी परमानेंट टिश्यू हैं, ठीक है। साथ ही साथ इफ यू रीड एनसीईआरटी तो उसमें लिखा हुआ है ट्रैकियरी एलिमेंट्स। ट्रैकियरी एलिमेंट्स मतलब ट्रैकीड्स, वो किसका पार्ट होता है? जाइलम का पार्ट होता है। क्योंकि वो एनसीईआरटी में दिखा हुआ है पूरा अच्छी तरीके से, तो मैं उसको स्पेसिफिकली दिखा देती हूँ। ये देखो, इसमें उन्होंने एग्जाम्पल दिया है ट्रैकियरी एलिमेंट्स का लेकर के, जो जाइलम का ही पार्ट है बच्चों, ठीक है। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि ट्रैकरी एलिमेंट्स किसका रिजल्ट होती हैं? वो Differentiation का रिजल्ट होती हैं। तो जब tracheidae elements they are the result of differentiation, है ना, मतलब कुछ स्पेसिफिक होंगे, क्या करते हैं? There is a loss of protoplasm, there is a loss of protoplasm, और प्रोटोप्लाज्म जैसे ही निकल गया, ट्रैकरी एलिमेंट्स क्या हो जाती हैं? डेड। इसलिए तो हम जाइलम को भी डेड बोलते हैं ना, जाइलम अगर डेड याद है तो ट्रैकरी एलिमेंट्स भी याद होगा। और किसकी डिपोजिशन होती है बच्चों? लिग्निन की डिपोजिशन होती है। किसकी डिपोजिशन होती है? लिग्निन की डिपोजिशन होती है। ये सब क्यों होता है? ये सब इसलिए होता है क्योंकि ट्रैकीड्स और वेसल्स का काम होता है पानी और मिनरल्स का कंडक्शन कराना। तो ये अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, लिग्निन की डिपोजिशन हो रही है, थिकनिंग हो रही है, तो मजबूत कर रहे हैं कि पानी को कितने भी टेंशन में हो, ठीक है, कितना भी ज्यादा प्रेशर हो, ट्रैकीड्स और ट्रैकरी एलिमेंट्स जिनको कहते हैं हम, वो आसानी से पानी का फ्लो करा सकते हैं। दैट मीन्स ट्रैकिड्स एक स्पेसिफिक फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए क्या हुए हैं? डिफ्रेंशिएट हुए हैं। एक स्पेसिफिक फंक्शन को स्पेशलाइज कराने के लिए, स्पेशलाइजेशन में जाने के लिए वो कौन सा शो किया है? Differentiation. तो कभी भी क्वेश्चन आए कि प्राइमरी टिश्यू, चाहे तुम इनके एग्जाम्पल्स ले लो चाहे इनके एग्जाम्पल्स ले लो, ये किसके रिजल्ट है, तो याद रखना Differentiation के। तो ये टॉपिक हमने पढ़ लिया है कि Differentiation क्या है। अब इनका क्या होगा रे, क्या होगा बच्चों इनका? Primary permanent tissue, primary permanent tissue, उस टेबल को आगे हम कंटिन्यू करते हैं सीक्वेंस को। प्राइमरी परमानेंट टिश्यू जब चाहे, हमने यार एक लाइन लिखी थी ना सेल साइकिल में, याद करो, सेल साइकिल में जब हमने लिखा था तो हमने ये लिखा था कि जी नॉट वाले सेल, अभी अभी ये सारे किसमें मौजूद हैं, tracheary element, xylem, phloem, primary, medullary, सब किसमें मौजूद है, जी नॉट में। तो अभी डिवाइड नहीं कर रहे हैं, लिखा तो हुआ है हमने कि ये डिवाइड नहीं कर रहे हैं। फिर हमने एक लाइन लिखी थी, ये तब कर सकते, तब तक डिवाइड नहीं करेंगे जब तक इनकी जरूरत ना पड़े। अगर इनको डिवीजन करना है तो ये दोबारा से सेल साइकिल में आ सकते हैं, है ना, दोबारा से सेल साइकिल में आ सकते हैं। तो दोबारा से सेल साइकिल में आने वाले प्रोसेस को क्या बोलते हैं यार, दोबारा से आने वाले साइकिल को हम बोलते हैं Dedifferentiation. डी का मतलब क्या होता है यार, जहां पे भी डी लग जाए, जैसे डी कार्बोक्सिलेशन था तो डी मतलब रिमूवल, ठीक है, ऐसे रिलेट करोगे बच्चों, डी का मतलब क्या है, रिमूवल, रिमूवल, है ना। तो Dedifferentiation में किसका रिमूवल हुआ, किसका लॉस हुआ, रिमूवल कह लो या लॉस कह लो, तो किसका लॉस हुआ बच्चों, लॉस ऑफ स्पेशलाइजेशन, ठीक है। और किसका गेन होगा, गेन ऑफ, गेन ऑफ फिर से क्या, डिवीजन। तो जब एक प्राइमरी परमानेंट टिश्यू दोबारा से सेल साइकिल सेल डिवीजन वाले प्रोसेस में आता है, उस फिनोमिना को हम Dedifferentiation बोलते हैं। और जो सेल बनती है उसको हम सेकेंडरी मेरिस्टेम बोलते हैं। तो बच्चों ये याद रखना है कि सेकेंडरी मेरिस्टेम किसकी वजह से बनता है, सेकेंडरी मेरिस्टेम हमेशा Dedifferentiation का रिजल्ट होता है, ठीक है। अब आपको सेकेंडरी मेरिस्टेम्स के एग्जाम्पल याद होने चाहिए। अगर एनाटॉमी पढ़ लिया होता तो बच्चों याद रहते, बट एनीवेज अभी आपने जो याद रखने हैं वो है आपका cork cambium, interfascicular cambium, interfascicular cambium, ये सारे सेकेंडरी मेरिस्टेम्स हैं, ठीक है। और आप एनाटॉमी में पढ़ोगे ये सेकेंडरी ग्रोथ कराते हैं, मतलब प्लांट्स की थिकनेस बढ़ाते हैं। अब क्या होता है यार, ये सेकेंडरी मेरिस्टेम, सेकेंडरी मेरिस्टेम जब तक चाहे डिवाइड करेंगे, जब तक उनको करना है यार नए सेल्स ऐड करते रहेंगे। फिर ये क्या कर सकते हैं, सेल साइकिल को छोड़ दे सकते हैं। सेल साइकिल को छोड़ करके ये जी नॉट स्टेज में जा सकते हैं, जिसको हम इनएक्टिव स्टेज बोलते हैं, है ना। और उस फिनोमिना को क्या बोलते हैं, मतलब जी नॉट में जाने का मतलब है फिर से डिफरेंशिएट कर रहे हैं। जी नॉट में जाने का मतलब क्या है, फिर से, फिर से के लिए वर्ड क्या लगता है, री। री का मतलब क्या होता है, रिपीट। किसका रिपीट, Differentiation का रिपीट।
ठीक है, Dedifferentiation का रिपीट। और हमने पढ़ा था जब Differentiation होती है तो दो बातें होती हैं। कौन सी दो बातें होती है? Differentiation का मतलब अब डिवीजन नहीं होगी, क्योंकि डिवीजन की एबिलिटी सिर्फ इनके पास होती है, मेरिस्टेम के पास होती है। अब डिवीजन नहीं होगी तो कुछ तो होगा, क्या होगा? स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करेंगे, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम स्पेशलाइजेशन बोलते हैं। और इस प्रोसेस की वजह से, Redifferentiation की वजह से बनते क्या हैं? Secondary permanent tissue, secondary permanent tissue बच्चों, ठीक है, क्या बनते हैं बच्चों? Secondary permanent tissue. और इसके एग्जाम्पल्स क्या याद रखोगे? इसके एग्जाम्पल्स हैं बच्चों सेकेंडरी जाइलम, सेकेंडरी फ्लोएम, ठीक है, secondary medullary rays, secondary medullary rays, secondary cortex, cork cell. यहां पर भी एक और ऐड कर देना, primary cortex. Do not worry, अभी आपको अगर ये नाम नहीं सुनाई दिए हैं कभी तो एक चैप्टर है एनाटॉमी, ये सारा कुछ उसमें पढ़ोगे। वैसे भी आपको पता है बच्चों, ये बॉटनी का सबसे लास्ट चैप्टर होता है, इलेवेंथ का सबसे लास्ट चैप्टर होता है, बट फिजियोलॉजी हम पहले कंप्लीट करें इसलिए आप पहले पढ़ लियो, तो डोंट वरी, ये जो टर्म्स हैं आपको उस चैप्टर में सब कुछ समझ में आ जाएगा। थोड़ा थोड़ा पेशेंस रखना है बस, ठीक है। तो हमने ये तीनों प्रोसेस कवर कर लिया है बच्चों, क्या Dedifferentiation होता है, Differentiation होता है और Redifferentiation होता है। ये चीज बच्चों आपने याद रखनी है, ठीक है, ओके। और ये चैप्टर आपको फायदा देगा जब आप एनाटॉमी भी पढ़ोगे। अब हमने सारा का सारा कॉम्पोजिशन और फाइटो हार्मोन्स कंप्लीट कर लिया था। अब हम पीजीआर्स को या फाइटो हार्मोन्स को कह लो बच्चों क्या करेंगे, हम उनको करेंगे क्लासिफाई, ठीक है। How we gonna classify, ये देखो हमने क्लासिफाई किया है उनको दो ब्रॉड कैटेगरीज में। एक कैटेगरी है जो प्लांट के ग्रोथ को प्रमोट करती है, उनको बोलते हैं Plant Growth प्रमोटर। एक कैटेगरी होती है जो प्लांट के ग्रोथ को इनिबिट करती है, उसको हम बोलते हैं Plant Growth इनिबिटर्स। क्या बोलते हैं? Plant growth inhibitors. अब देखो, सुनो, सुनते जाना। Plant Growth हो रही है, तुम कब कह सकते हो बच्चों Plant Growth हो रही है? ग्रोथ हम तब बोलेंगे बच्चों जब सेल ग्रो कर रहा हो, प्लांट सेल ग्रोथ कर रहा हो। और हम कब बोलेंगे? जब उनमें क्या चल रही हो, डिवीजन चल रही हो। और जब उनमें फ्लावरिंग हो रही हो तो भी हम बोल सकते हैं ग्रोथ हो रही है। जब उनमें सीड फॉर्मेशन है तो भी हम क्या बोल सकते हैं कि ग्रोथ हो रही है।
कोई नई चीज बन रही है, नई चीज के बनने को क्या बोलते हैं बच्चों? मॉर्फोजेनेसिस। जेनेसिस का मतलब फॉर्मेशन, ठीक है, तो भी हम बोल सकते हैं ग्रोथ हो रही है। फ्रूट्स बन रहे हैं, फ्रूट भी पॉजिटिव है विथ रिस्पेक्ट टू ग्रोथ। तो अगर ये सारी चीजें हो रही हैं प्लांट के अंदर तो हम कह सकते हैं ग्रोथ हो रही है। और ये सब कौन कराता है बच्चों? ये सब कराने वाले हैं हमारे Plant Growth Regulators और प्लांट हार्मोन्स। तीन आपने पढ़ने हैं ऐसे हार्मोन्स जो प्लांट की ग्रोथ को प्रमोट करते हैं, मतलब वो ये सारी चीजें कराते हैं। उनमें से सबसे पहला नाम है Auxin का। फिर कौन है बच्चों? फिर हम एक पढ़ेंगे जिब्रेलिन। कौन पढ़ेगा? एक हम पढ़ेंगे जिब्रेलिन, ठीक है, स्पेलिंग ठीक लिखी है ना, जी I double B, एक सेकेंड चेक कर लेते हैं, G I double B E R E, हाँ दोनों चीज डबल होती है, ठीक है। इसे स्पेलिंग आप एनसीईआरटी से भी चेक कर सकते हो, नो इशू। और एक होता है साइटोकाइनिन। क्या होता है बच्चों? साइटोकाइनिन, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद Plant Growth इनहिबिटर का क्या मतलब है? आप कब बोलोगे Plant Growth इनहिबिट हो रही है? दो चीजें हमें पढ़ना है इसमें, पढ़ना है हमें दो फिनोमिना, एक है एब्सीजन, एक है एब्सीजन और दूसरा है डॉर्मेंसी। क्या है? डॉर्मेंसी। एब्सीजन का मतलब होता है झड़ना। क्या मतलब होता है बच्चों? झड़ना, ठीक है, बालों का नहीं यार, पत्तियों का, फ्रूट का, फ्लावर का। आप सोच रहे हो कि मैम वो तो अच्छी बात है, मेच्योर लीव झड़ जाए तो अच्छी बात है, मेच्योर लीव झड़ जाए तो अच्छी बात है, बट अगर यंग लीव झड़ गई तो बुरी बात है। दैट मीन्स Plant Growth नहीं हो रही, Plant Growth इनहिबिट हो रही है, ठीक है। तो एब्सीजन में हम क्या लिखेंगे? एब्सीजन में हम लिखेंगे शेडिंग। एब्सीजन का मतलब है शेडिंग। किसका शेडिंग? फ्लावर का, फ्रूट का और सीड का। ये एक नेगेटिव वर्ड है विथ रिस्पेक्ट टू ग्रोथ, और ऐसे होने का मतलब है बच्चों कि Plant Growth नहीं चल रही है, Plant Growth इनहिबिट हो रही है, उल्टा हो रहा है। डॉर्मेंसी का क्या मतलब होता है? डॉर्मेंसी, जैसे आप ज्योग्राफी में पढ़ते होगे डॉर्मेंट वॉल्केनोज, शायद तुमने नाम सुना होगा, वो वॉल्केनो जो सोते रहते हैं उनको स्लीपिंग वॉल्केनोज भी बोलते हैं, ठीक है। तो डॉर्मेंसी का मतलब क्या है? सोना। सोना सोते कब है यार? जब हम इनएक्टिव पड़े रहे। जैसे सीड जब जर्मिनेट ना करे तो हम उसको बोलते हैं डॉर्मेंट सीड है। जैसे किचन में यार, किचन में हमने जार में बहुत सारी सीड बंद करके रखी है, उस टाइम पे वो जर्मिनेट कर रही है नहीं, मतलब वो कौन सी स्टेज में है? वो अपने डॉर्मेंसी वाली स्टेज में है। तो डॉर्मेंसी क्या होता है? Period of Suspended growth, suspended growth, उस टाइम पे वो ग्रोथ नहीं कर रही है, लेकिन जब हम उसको, अ, पानी में भिगो करके रख दे हैं, कपड़े में बांध देते, तो आपने देखा होगा स्प्राउटिंग, स्प्राउट्स बोलते हैं उसको, दैट इज वेरी हेल्दी, तो जर्मिनेट कर गए ना, है ना। लेकिन जब जार में बंद है तो वो डॉर्मेंट है, तो उस फिनोमिना को जब वो जर्मिनेट नहीं कर रहे हैं तो उसको डॉर्मेंसी कहते हैं। तो ये नेगेटिव वर्ड्स हैं। इनको कौन कराता है? इनिबिटर कौन है? इनिबिटर आपको एक ही याद रखना है, इनिबिटर आपको बच्चों एक ही याद रखना है, that is abscisic acid, that is ABA. ठीक है, तो आपने तीन यहाँ पे पढ़ लिए जो प्रमोट करते हैं, एक यहाँ पर पढ़ लिया इनिबिट करते हैं। Where is the other one? क्योंकि we know that we have five PGRs, है ना। एक Plant Growth ऐसा होता है बच्चों, एक Plant Growth ऐसा होता है जो दोनों होता है, that is, ठीक है, किस, क्या नाम है उसका? इथाइलिन। इथाइलिन एक लौता गैशियस हार्मोन है and it is both, both का मतलब क्या है? It is both promoter, growth promoter as well as inhibitor. It is growth promoter as well as inhibitor. But सवाल पूछा जाता है ये लार्जली क्या है, तो एनसीईआरटी पढ़ोगे तो लार्जली दे आर इनहिबिटर ये लिखा हुआ है, largely they are what? Inhibitor. ठीक है, और इनको बहुत ज्यादा यूज किया जाता है एग्रीकल्चर में। वैसे तो सारों को किया जाता है, बट इनका बहुत ज्यादा यूज किया जाता है एग्रीकल्चर में, क्योंकि आपको पता है इनका काम क्या होता है, फ्रूट्स को पकाना, राइपनिंग कराना। और ये कैसे हार्मोन है बच्चों, अभी हमने देखा भी था, दे आर गैशियस हार्मोन। ठीक है, तो हमने कितने पढ़ लिए? वन टू थ्री, और ये पांचवा पीजीआर दैट इज एबीए। ये सिर्फ और सिर्फ इनहिबिट कराता है, ये तीनों सिर्फ और सिर्फ प्रमोट कराते हैं ग्रोथ को, और ये दोनों करा सकता है, ज्यादातर ये इनहिबिटर होता है। ठीक है, तो हमने क्लासिफिकेशन कर ली है, इसको ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है। अब हम एक एक करके बच्चों सारे हार्मोन्स कंप्लीट करेंगे। ठीक है, so we will start with the auxin. आओ पढ़ते हैं बच्चों Auxin क्या होता है। Let's move to the next slide. Auxin, auxin जो बच्चों डिराइव किया गया है ना, वो एक ग्रीक वर्ड से डिराइव किया गया है। ठीक है, सो हम लिखेंगे इसको, they are derived from a Greek word. Greek word, word कौन सा है? सिर्फ एक वर्ड, एक लेटर का फर्क है बच्चों, Auxin. ठीक है, और ये जो वर्ड ग्रीक वर्ड है, इसका मतलब होता है it means to grow.
और ये भी कैसे हार्मोन है बच्चों? ग्रोथ हार्मोन है, और वो भी ग्रोथ प्रमोटर वाले हार्मोन है। तो इस चीज को रिलेट करते हुए इस वाले हार्मोन का क्या नाम दिया गया? इस वाले हार्मोन का नाम दिया गया Auxin. बट ये हमें पहले पता कैसे चला, ये काम क्या करता है, ये कैसे पता चला, ये ग्रोथ कराता है, ये कैसे पता चला, उससे रिलेटेड पढ़ने हैं हमें कुछ एक्सपेरिमेंट्स। क्या पढ़ने हैं बच्चों? एक्सपेरिमेंट्स। तो आओ स्टार्ट करते हैं। एक्सपेरिमेंट्स जो हमारे एनसीईआरटी में दिए हुए हैं वो दिए हुए हैं डार्विन के। कौन से डार्विन है? Charles Darwin, Charles Darwin as well as एक और डार्विन है that is Francis Darwin. Darwin के नाम से, टाइटल से पता चल रहा है रिश्तेदार तो होंगे ही, रिश्ता क्या है, ठीक है। चार्ल्स डार्विन क्या है? चार्ल्स डार्विन फादर हैं एंड फ्रांसिस डार्विन उनके बेटे हैं, ठीक है। इन दोनों ने मिलके बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट किया था related to the auxin. And what was that experiment बच्चों? ठीक है, व्हाट वाज दैट एक्सपेरिमेंट? चलो आओ पढ़ते हैं उनके एक्सपेरिमेंट के बारे में, ठीक है। तो इनका एक्सपेरिमेंट फेमस किस चीज के लिए है? इन्होंने क्या शो किया था? इन्होंने काम किया था फोटो, फोटोट्रोपिज्म पर। किस पर काम किया था बच्चों? फोटोट्रोपिज्म पर। ट्रॉपिक का मतलब क्या होता है? What do you mean by tropic? देखो दो वर्ड आपको बहुत कॉमनली सुनने को मिलते हैं, एक ये वाला वर्ड होता है ट्रॉपिक और एक वर्ड होता है ट्रॉफिक। सोचो दोनों में फर्क क्या है, दोनों में अंतर क्या है। बहुत ही साउंड सिमिलर है ना, आप देख सकते हो सिर्फ एच का फर्क है। ट्रॉपिक वर्ड जहां पे भी आ गया बच्चों उसका मतलब होता है ग्रोथ मूवमेंट, और ये ग्रोथ मूवमेंट किसी ना किसी के इन्फ्लुएंस में होती है। जैसे लाइट के इन्फ्लुएंस में वो ग्रोथ मूवमेंट हो तो उसको फोटोट्रॉपिक मूवमेंट बोलते हैं, उस फिनोमिना को फोटोट्रॉपिज्म बोलते हैं। अगर ग्रेविटी के रिस्पेक्ट में वो ग्रोथ मूवमेंट हो तो उसको जियोट्रॉपिक मूवमेंट बोलेंगे, जियोट्रॉपिज्म। तो जहां पे भी ट्रॉपिक वर्ड आ गया ना, समझ जाना उसका मतलब है ग्रोथ मूवमेंट। और ट्रॉफिक वर्ड का मतलब क्या होता है बच्चों? ट्रॉफिक वर्ड का मतलब होता है न्यूट्रिशन। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम बोलते हैं ना ऑटोट्रॉफिक, हम बोलते हैं हेट्रोट्रॉफिक, है ना। तो ट्रॉफिक वर्ड जहां पे भी आ जाता है न्यूट्रिशन, तो इन दोनों वर्ड में कभी कंफ्यूज नहीं होना है। इस चैप्टर में हम किसकी बात कर रहे हैं? फोटोट्रॉपिज्म की बात कर रहे हैं। तो फोटोट्रॉपिज्म क्या है? अभी हमने देखा that phototropism it is a growth movement. क्या है ये? एक ग्रोथ मूवमेंट है। किसके रिस्पॉन्स में? फोटो के रिस्पॉन्स में। और फोटो का मतलब क्या होता है? In response to light. अगर डार्विन ने, चार्ल्स डार्विन कह लो, फ्रांसिस डार्विन कह लो, अगर उन्होंने फोटोट्रॉपिज्म शो किया है, एक्सपेरिमेंट किया है, तो बच्चों उसके लिए एक्सपेरिमेंटल मटेरियल भी चाहिए होगा, है ना। हर एक्सपेरिमेंट में हम एक्सपेरिमेंटल मटेरियल देखते हैं। तो इन्होंने किसके साथ काम किया था? They worked with, they worked with coleoptile Coleoptile of canary grass, coleoptile of canary grass. इसका क्या मतलब है? देखो ग्रास तो आपको सबको पता है, ग्रास एक हर्ब होता है, एक प्लांट स्पीशीज होता है, छोटे छोटे जिनकी हाइट्स होती हैं। उस ग्रास में किसके साथ काम किया? कोलियोप्टाइल। कोलियोप्टाइल का मतलब क्या होता है बच्चों? कोलियोप्टाइल का मतलब होता है शूट का एपेक्स। क्या मतलब होता है? शूट का एपेक्स। तो he worked with coleoptile of canary grass. Coleoptile का मतलब होता है शूट एपेक्स। तो इन्होंने क्या किया, देखो इन्होंने शूट का एपेक्स ले लिया, ये है मान लो शूट, दिस इज शूट, और ये शूट की टिप, शूट टिप या कह सकते हो एपेक्स, जिसको हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं कोलियोप्टाइल। ठीक है, अब हम कहते हैं ये कोलियोप्टाइल रिस्पॉन्स शो करता है, किसके रिस्पॉन्स में? लाइट के रिस्पॉन्स में। और डार्विन लोगों ने जो एक्सपेरिमेंट किया था ना बच्चों, उन्होंने कहा था कि उन्होंने लाइट एक डायरेक्शन में दी है। देखो सिर्फ इधर से डायरेक्शन आ रहा है, एक ही डायरेक्शन से लाइट मिल रही है, तो ऐसे लाइट को क्या बोलते हैं? ऐसे लाइट को यूनी डायरेक्शनल लाइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? यूनी डायरेक्शनल लाइट। ठीक है, अब क्या हुआ, कुछ टाइम के बाद व्हाट दे ऑब्जर्व, जैसे इन्होंने लाइट दिया कुछ टाइम के बाद ये जो शूट एपेक्स था उसका जो टिप था, जो कोलियोप्टाइल था, वो बेंड कर गया। Bending was observed, bending was observed. जिधर से इसको लाइट दी जा रही थी, जिस डायरेक्शन से इसको लाइट प्रोवाइड की जा रही थी, उधर के तरफ ये कोलियोप्टाइल बेंड हो गया। दैट मींस कोलियोप्टाइल ने रिस्पॉन्स किया, किसको रिस्पॉन्स किया? लाइट को रिस्पॉन्स किया। और इसी रिस्पॉन्स को हम क्या बोलते हैं? फोटोट्रोपिज्म, है ना। और ऐसे ग्रोथ को, मतलब इसमें ग्रोथ हुई है, और ऐसे ग्रोथ को हम क्या बोलते हैं? Phototropic growth. तो हम क्या लिखेंगे इसमें कि coleoptile they show response, they show response to unilateral, unilateral light and this response is termed as phototropism. समझ लिया हमने? ओके, बट यार ये बेंडिंग हुई क्यों? इसके पीछे का तो रीजन तो नहीं समझा ना हमने। हमने तो सिर्फ ये समझा कि उन्होंने ऑब्जर्व क्या किया था, बट ऑब्जर्व करने के पीछे का कोई ना कोई तो वजह होगी। तो चलो आओ उस वजह को भी देख लेते हैं बच्चों, उस वजह को देखते हैं। बनाते हैं कोलियोप्टाइल्स, है ना, कोलियोप्टाइल्स बनाना शुरू करते हैं। ये हमने शूट ले लिया, और ये अब हम शूट की टिप बना देंगे, ठीक है। बहुत सारा हम ऐसा ही स्ट्रक्चर बना लेते हैं क्योंकि इन्होंने बहुत चीज़ें ऑब्जर्व की थी। चलो यहाँ पे भी बना ली। अब देखना होगा क्या, हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, लाइट को प्रोवाइड कर रहे हैं। कैसी लाइट को? डायरेक्शनल लाइट। और डायरेक्शन किधर से है? एक ही तरफ से है, तो हम इसको बोलते हैं यूनी डायरेक्शनल लाइट। लाइट के प्रेजेंस में, लाइट के प्रेजेंस में ये क्या है? एपेक्स है। किसका एपेक्स है? शूट का एपेक्स है। शूट के एपेक्स को क्या बोलते हैं? शूट के एपेक्स को हम कोलियोप्टाइल बोलते हैं, ठीक है। शूट के एपेक्स पर जैसे ही लाइट पड़ी, शूट के एपेक्स ने कुछ केमिकल, कुछ सब्सटेंस को सिंथेसाइज किया। हमें पता चल गया था, मतलब उनको पता चल गया था कि केमिकल जो शूट टिप पे बन रहे हैं, they are nothing but what, they are auxin. तो Auxin की क्या हो गई बच्चों? Auxin की यहाँ पर सिंथेसिस हो गई जब इनको लाइट मिला। वेरी गुड। अब सिंथेसिस के बाद क्या होते हैं? सिंथेसिस के बाद क्या होते हैं? अच्छा एक चीज और, सिंथेसिस कहाँ हुई है Auxin की? ध्यान से सुनना, क्वेश्चन आता है। सिंथेसिस कहाँ हुई है? टिप पर हुई है। टिप मतलब पोल्स पर हुई है, एपेक्स पर हुई है। क्योंकि सिंथेसिस पोल्स पर होती है, हम ऐसे सिंथेसिस को पोलर बोलते हैं, ठीक है। अब होता क्या है, जैसे आप एनिमल हार्मोन्स भी पढ़ते हो तो आपको पता है एनिमल हार्मोन्स जो होते हैं कहीं पर बनते और है और उनका एक्शन कहीं और होता है, ऐसा कुछ होता है ना यार। यहाँ पर क्या है, ये जहां पर बनते हैं वहां पर भी काम आ सकते हैं और दूर भी जा करके, मतलब दूर जाने का मतलब क्या है, कहीं और भी जा सकते हैं, कहीं और जाने का मतलब है ट्रांसपोर्ट हो सकते हैं और स्पेसिफिक लोकेशंस पर जाकर के वहां पे भी ग्रोथ करा सकते हैं। और आप देखोगे कि ये बनते ऊपर की तरफ है एपेक्स पर, पर जाते नीचे की तरफ है, बेस की तरफ जाते हैं, तो इनके ट्रांसपोर्ट को हम क्या कहते हैं? Since they are moving towards base, इनके ट्रांसपोर्ट को हम बेसीपिटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? बेसीपिटल बोलते हैं। चलो इतनी बातें हमने समझ ली। ओके, आगे चलते हैं कि उसके बाद हुआ क्या होगा यार। अभी भी लाइट इधर से सप्लाई हो रही है, ठीक है। एक और कॉन्सेप्ट जो आपको समझना है, लाइट हम इधर तरफ दे रहे हैं, that means ये वाला जो साइड है कोलियोप्टाइल का, ये लाइट वाला एरिया है, क्योंकि इधर इसको इधर डायरेक्ट लाइट मिल रही है। ये वाला जो तरफ है इसको लाइट नहीं मिल रही इधर, तो ये कैसा है? डार्क एरिया। डार्क एरिया कह सकते हो या शेडेड एरिया कह सकते हो। अब देखना होगा क्या, अब देखना होगा क्या, हमने क्या पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि यहाँ पर बहुत सारे ऑक्सिन्स बने हुए हैं। क्या बने हुए हैं? बहुत सारे ऑक्सिन्स बने हुए हैं।
Auxins जहां पर बनते हैं, ठीक है, उसके बाद वो ट्रांसपोर्ट होते हैं। तो Auxin का जो ट्रांसपोर्ट होता है ना, हमेशा लाइट से दूर होता है। That means Auxin इधर की तरफ आकर के एक्यूमुलेट नहीं होगा, it always accumulate, it always move away from the light. तो लाइट इधर नहीं आ रही है ना, तो सारे के सारे ऑक्सिन्स, सारे के सारे ऑक्सिन्स यहां पर आकर के इकट्ठा हो जाएंगे। चलो देखते हैं क्या होगा। ये ऑक्सिन्स जो थे वो धीरे धीरे कहाँ पर आ रहे हैं, इधर साइड आ रहे हैं, ठीक है। क्यों आ रहे हैं? क्योंकि ऑक्सिन्स की प्रॉपर्टी है जहां पर वो बनते हैं लाइट के ऑपोजिट तरफ, इधर से लाइट आ रही है तो लाइट के ऑपोजिट तरफ जाकर के ट्रांसपोर्ट होकर के बैठ जाते हैं, ठीक है। तो ये हमने क्या दिखाया बच्चों, इस वाले स्टेप में हमने दिखाया है ट्रांसपोर्ट, ठीक है। उसके बाद क्या होगा बच्चों, इधर Auxin ज्यादा है तो इधर की जो सेल है, इधर की जो सेल है वो जल्दी ग्रो करेगी, वो जल्दी बड़ी होगी। तो उस बड़े होने की वजह से इधर की, इधर Auxin नहीं मिला है ना, पहले दोनों ऐसे थे, अब इधर Auxin ज्यादा आ गया, ये जल्दी बड़ी हो गई, ये छोटी रह गई, तो ये जल्दी बड़ी होने की वजह से ज्यादा भारी हो गई ना, तो ये झुक जाएगी। किधर की तरफ? लाइट की तरफ। इसको बनाते हैं यार, होगा क्या, कुछ टाइम के बाद you will observe bending in the coleoptile. What you will observe? You will observe bending in the coleoptile, bending of coleoptile. और बेंडिंग किधर के तरफ हो रहा है? Towards, towards light. And such action is said to be phototropism. Such action is said to be phototropism. ठीक है, तो हमने यहां पर क्या कंक्लूड किया बच्चों? We will have to write the conclusion. जैसे हम केमिस्ट्री, फिजिक्स में या biology में जब भी स्कूल में एक्सपेरिमेंट लिखते हैं तो एम लिखते हैं, है ना, कंक्लूजन भी लिखते हैं। तो कंक्लूजन क्या है इसका? ऑब्जर्वेशन तो पहले ही मेड कर लिया था हमने कि फोटोट्रोपिज्म होती है। कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि लाइट दिया, लाइट देने से टिप पर क्या बना? Auxin बना। वो Auxin की सिर्फ सिंथेसिस जरूरी नहीं है, Auxin का ट्रांसपोर्ट भी जरूरी है। Auxin का जब ट्रांसपोर्ट हुआ तो उधर हुआ जहां पर लाइट नहीं मिल रहा था। अब जहां पर लाइट नहीं मिल रहा था वहां पर सारे के सारे ऑक्सिन्स आ गए, तो इधर वाले एरिया ने ज्यादा ग्रो किया, मतलब सेम सेम ग्रोथ नहीं हुई है दोनों तरफ, अलग अलग ग्रोथ हुई है। ऐसे ग्रोथ को हम क्या बोलेंगे? जब डिफरेंट ग्रोथ हुई है तो हम उसको बोलते हैं डिफरेंशियल ग्रोथ। और उसी डिफरेंशियल ग्रोथ होने की वजह से इधर का तरफ भारी हो जाता है और वो भारी होने की वजह से उधर की तरफ झुक जाएगा, है ना, उसको हम बोलते हैं बेंडिंग। ये बेंडिंग तभी हुई है बच्चों जब तुमने टिप ऑफ कोलियोप्टाइल पर क्या बनाया है? Auxin. तो what we gonna write, that tip of coleoptile is important Is important for auxin, for auxin synthesis, for auxin synthesis. And moreover एक और चीज मैं आपको यहां पर बताऊंगी, मोर ओवर सिर्फ टिप नहीं जरूरी है, देखो लाइट जरूरी है। लाइट अगर प्रेजेंट होगी, ध्यान से सुनना, लाइट अगर प्रेजेंट होगी तभी टिप ऑफ कोलियोप्टाइल पर क्या होगा, Auxin सिंथेसाइज होगा, तभी टिप ऑफ कोलियोप्टाइल पर auxin will be synthesised, synthesised, है ना। उसके बाद Auxin की सिंथेसिस के बाद Auxin का ट्रांसपोर्ट भी बहुत जरूरी है। अगर वो वहीं पे रह गया, ट्रांसपोर्ट नहीं हुआ तो डिफरेंशियल ग्रोथ कैसी होगी? ट्रांसपोर्ट जरूरी है। ट्रांसपोर्ट होने के बाद वो क्या शो करते हैं? वो ग्रोथ शो करते हैं। किसके रिस्पेक्ट में ग्रोथ शो करते हैं? लाइट के रिस्पेक्ट में, लाइट के टुवर्ड्स ग्रोथ शो करते हैं। ऐसी ग्रोथ को हमने अभी क्या लिखा? डिफरेंशियल ग्रोथ। क्यों? क्योंकि दोनों तरफ ग्रोथ अलग-अलग हो रही है और इसी डिफरेंशियल ग्रोथ की वजह से उन्होंने बेंडिंग दी। उन्होंने क्या दी है? बेंडिंग। तो बेंडिंग होने के लिए ग्रोथ चाहिए, ग्रोथ होने के लिए Auxin का ट्रांसपोर्ट होना चाहिए, Auxin का ट्रांसपोर्ट होने के लिए Auxin की सिंथेसिस होनी चाहिए और Auxin की सिंथेसिस के लिए टिप चाहिए और क्या चाहिए? लाइट चाहिए। ये हमने पढ़ लिया है। अब मैं आपको एक और चीज दिखाती हूँ जिनको थोड़ी सी परेशानी हो रही होगी समझने में। तो we have one diagram with the help of which it would be easy for you guys to understand. अब सुनो, ये क्या था? ये हमारा शूट है और ये शूट का एपेक्स है, है ना। यहां से लाइट प्रोवाइड कर रहे हैं, डायग्राम में जो लिया हुआ है, रटना नहीं है, यहां से लाइट प्रोवाइड कर रहे हैं। तो लाइट के प्रेजेंस में ये जो रेड रेड स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ये क्या है? Auxin है। Auxin कहाँ पे बन रहा है? टिप पर बन रहा है। अब क्या होता है, अब क्या होता है बच्चों, जिधर से लाइट आ रही है Auxin उसके उल्टी तरफ जाते हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो देखो जहां पर लाइट नहीं पड़ी थी, शेडेड एरिया है, वहां पर सारे के सारे Auxins का क्या हो रहा है, देखो ये ट्रांसपोर्ट दिखा रहे हैं। ये क्या दिखा रहे हैं बच्चों? ये हमें दिखा रहे हैं ट्रांसपोर्ट Auxin का, ठीक है। अब यहां पर Auxin आ गया तो देखो पहले दोनों तरफ सेल की साइज बराबर है, as you can see in the diagram, but यहां पर क्या हुआ है, Auxin के आने की वजह से Auxin क्या करता है, डिवीजन स्टार्ट कर देता है, सेल एनलार्ज होना शुरू हो जाते हैं। देखो सेल की एनलार्जमेंट शुरू हो गई as per in the diagram. तो इधर ज्यादा ग्रोथ होने की वजह से, ऐसे ग्रोथ को हम क्या बोलते हैं, ऐसे ग्रोथ को हम डिफरेंशियल ग्रोथ बोलते हैं। इधर की तरफ ज्यादा ग्रोथ होने की वजह से होगा क्या, ये वाला साइड ज्यादा ग्रो करेगा, भारी होगा और भारी होने की वजह से झुक जाएगा टुवर्ड्स लाइट, है ना। सब कुछ लिखा हुआ है कि in the presence of strong directional light auxins diffuse away from it. देखो बताया था ना, अगेंस्ट डिफ्यूज करता है, मतलब जहां पर लाइट नहीं आ रही होगी। फिर देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है, uneven growth is caused by the uneven distribution of auxin. और इस अनइवन ग्रोथ को हम क्या बोलते हैं, डिफरेंशियल ग्रोथ।
ठीक है, फिर क्या होगा, auxins will increase the growth of cell in meristem, so will cause shaded side to grow more. ठीक है, जल्दी ग्रो कराएंगे और जल्दी बड़ा कराएंगे और जिसकी वजह से वो झुक जाती है, जिसको हम बोलते हैं पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म। बच्चों इतना ज्यादा टाइम लेकर के इसीलिए सिर्फ एक्सप्लेन किया जा रहा है ताकि आपको एक बार में समझ में आ जाए, है ना। अ, जब lecture बड़ा हो जाता है तो बच्चे कहते हैं मैम इतना बड़ा lecture मत करो। बच्चों आपको पता है we have to follow a specific planner, है ना। अगर आप थक जाते हो तो आप पॉज कर दिया करो, इट्स अ रिकॉर्डेड ना। आप यूट्यूब पे भी अगर देखते हो तो आप पॉज कर दो, टेक योर टी ब्रेक और coffee break and then again return, है ना। एक स्ट्रेच में मत देखो, थोड़ा सा पाँच दस मिनट का ब्रेक ले सकते हो, बट येस आपने कंप्लीट उसी टाइम पर करना है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं बच्चों। हाँ, आ जाते हैं वापस से। तो हमने फोटोट्रोपिज्म पढ़ लिया है। अब इसके अलावा there are certain more things, क्या जानना है आपको, देखो ध्यान से सुनना। अगर हम, अगर हम जैसे मान लो ये है, जस्ट अ सेकेंड, ये एक कोलियोप्टाइल है, ठीक है, यहां पर लाइट दी, क्या दी बच्चों, लाइट दी। लाइट के प्रेजेंस में ये यहां पर क्या बनाएगा, यहां पर ये Auxin बनाएगा। लेकिन हम क्या करा लें, इसको करा दे कट, ठीक है, that means इसका कैप अलग कर दिया, इसका कैप अलग कर दिया और शूट का आधा हिस्सा क्या हो गया बच्चों, अलग हो गया, ठीक है। जिस कोलियोप्टाइल का कैप नहीं होता उस कोलियोप्टाइल को क्या बोलते हैं, डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल। क्या बोलते हैं बच्चों, डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल। डी का मतलब क्या होता है, रिमूवल। तो यहां पर किसको रिमूव किया गया, रिमूवल ऑफ कैप। और यहां पर कैप का मतलब क्या है, शूट एपेक्स। जैसे कैप हम एकदम सर पर पहनते हैं ना, एकदम टिप पर पहनते हैं, तो शूट का टिप क्या है, शूट का टिप कोलियोप्टाइल है। शूट के लिए कैप क्या है, कोलियोप्टाइल है, एपेक्स है उसका। तो ऐसे कोलियोप्टाइल जिसका सर ही उड़ा दिया गया हो उसको हम बोलते हैं डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल, ठीक है। फिर क्या किया गया, फिर इसको लाइट दी गई। ऐसे कोलियोप्टाइल को जब लाइट दी जाएगी तो क्या ये रिस्पॉन्स शो करेगा, कोई रिस्पॉन्स ऑब्जर्व नहीं हुआ, कोई रिस्पॉन्स ऑब्जर्व नहीं हुआ। क्यों बच्चों, अभी हमने पढ़ा था ना कि टिप जरूरी है, यहां पर तो टिप ही नहीं है। So if there is no tip there would be no auxin synthesis, no auxin synthesis. और अगर कोई Auxin का सिंथेसिस नहीं हुआ तो कोई ट्रांसपोर्ट भी नहीं होगा।
ना कोई डिफरेंशियल ग्रोथ ऑब्जर्व होगी। और अगर कोई डिफरेंशियल ग्रोथ ही नहीं हुई, कोई अनइवन ग्रोथ ही नहीं हुई, तो किसी भी तरीके की बेंडिंग भी नहीं दिखेगी। तो यहाँ से भी देखो यही बात प्रूफ होती है, यहाँ से भी यही बात प्रूफ होती है कि टिप ज़रूरी है किसके लिए, टिप ज़रूरी है बेंडिंग कराने के लिए, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद क्या करते हैं, ध्यान से सुनना, एक आपको डायग्राम ही दिखा देती हूँ। हाँ, अब आ जाओ इस डायग्राम पर। यहाँ पर देखो क्या किया गया है, ये कोलियोप्टाइल था बट इसका कैप ही नहीं है। अभी मैंने एक डायग्राम बताया ना, कैप ही नहीं है। ऐसे कोलियोप्टाइल को क्या बोलते हैं, ऐसे कोलियोप्टाइल को हम डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल बोलते हैं। तो जब डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल को लाइट दी गई तो आप डायग्राम में देखो देयर वाज नो बेंडिंग, ठीक है, क्योंकि टिप जरूरी है बेंडिंग कराने के लिए, रीजन लिखा हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट में क्या किया, टिप को इससे कवर कर दिया गया है। ये क्या है, एक ओपेक मटेरियल है। सिर्फ सेक, बच्चों अपना नजरें ना हर तरफ मत फैलाना, अपनी नजरें जो डायग्राम बता रहे हैं ना उस पर फैलाना, उस पर फोकस करना, ठीक है। तो इसको ओपेक मटेरियल से कवर किया गया है। ओपेक मटेरियल आपको पता है लाइट को पास नहीं कराने देता, तो लाइट जाएगी नहीं तो कोई Auxin की सिंथेसिस होगी भी नहीं। Auxin की सिंथेसिस नहीं तो Auxin का ट्रांसपोर्ट कैसे होगा, नहीं होगा। तो Auxin का अगर ट्रांसपोर्ट नहीं हुआ तो ग्रोथ नहीं होगी, और बच्चों ग्रोथ नहीं होगी तो बेंडिंग भी नहीं होगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कोई बेंडिंग नहीं हो रही है, no bending, no bending. Next diagram में देखो क्या दिखा रहे हैं। नेक्स्ट डायग्राम में, इस वाले डायग्राम में बेंडिंग दिख रही है। इसको कहां पर लिखूं, इधर आ जाओ, स्टार्ट करते हैं इधर, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है बच्चों, कवर तो कराया गया है पर एक ट्रांसपेरेंट कैप से कराया गया है। किससे कराया गया है, ट्रांसपेरेंट कैप। अब आपको पता है चाहे ट्रांसपेरेंट हो चाहे ट्रांसलूसेंट हो, ट्रांसपेरेंट में तो अच्छी खासी लाइट पास कर जाती है, है ना। तो ट्रांसपेरेंट कैप क्या करेगा, लाइट को पास करने देगा, ठीक है। लाइट अगर पास होगी तो Auxin बनेगा, Auxin बनेगा तो Auxin की ट्रांसपोर्ट भी होगी, और Auxin का ट्रांसपोर्ट भी होगा बच्चों तो ग्रोथ भी होगा, और अगर ग्रोथ होगी तो ऑब्वियसली बेंडिंग भी होगी। तो आप देख सकते हो इस डायग्राम में कि जब इसको एक ट्रांसपेरेंट कैप से कवर किया है तो ये लाइट की तरफ बेंड कर रहे हैं, बेंडिंग प्रेजेंट है, ठीक है, बेंडिंग प्रेजेंट है।
ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, इसमें भी इसको कवर किया गया है। इसमें किससे कवर किया है, ओपेक से कवर किया है। तो आप सोच रहे होगे मैम जब यहाँ पर ओपेक से कवर किया तो कोई बेंडिंग नहीं हुई, बट मैम जब यहाँ पर ओपेक से कवर किया है तो बेंडिंग हो रही है। बच्चों देखो ना किस हिस्से को कवर किया गया है, यहाँ पर टिप को ही कवर कर दिया गया था और हमें पता है टिप पर ही Auxin बनता है, तो कवर होने की वजह से इस टिप को लाइट ही नहीं मिली तो Auxin भी नहीं बना। यहाँ पर टिप खाली है, टिप खाली है, है ना। इसको ऐसे समझो, यहाँ पर जगह नहीं है तो एक अलग पेज लेते हैं इसके लिए। ऐसे यहाँ पर क्या किया गया है, ध्यान से सुनना मेरे बच्चों, यहाँ पर टिप को नहीं कवर करके टिप खुला है, एक्सपोज्ड है। यहाँ पर किसको कवर किया गया है, नीचे के पोर्शन को एक ओपेक मटेरियल से कवर कर दिया गया है, एक ओपेक मटेरियल से बच्चों कवर कर दिया गया है। इसके बाद इस कोलियोप्टाइल को क्या दे रहे हैं, इस कोलियोप्टाइल को लाइट प्रोवाइड की जा रही है। कैसी लाइट, यूनिडायरेक्शनल लाइट, है ना। तो इन्होंने क्या बना लिया होगा बच्चों, Auxin बना लिया होगा। Auxin बनाने के बाद इसका ट्रांसपोर्ट भी करा लेंगे इधर की तरफ, और ट्रांसपोर्ट करा लेंगे तो इधर की तरफ की ग्रोथ ज्यादा हो जाएगी। तो कुछ टाइम के बाद we will see कि ये लाइट की तरफ बेंड कर गए, तो दे शो बेंडिंग। तो टिप अगर कवर्ड होगा तो बेंडिंग नहीं मिलेगी, अगर नीचे का हिस्सा कवर्ड है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेंडिंग हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या देखा, यहाँ पर हमने ये देखा कि टिप बहुत जरूरी है। अगर हम टिप को काट दें या टिप को कवर कर दे ओपेक मटेरियल से तो बेंडिंग ऑब्जर्व्ड नहीं होती है। इन दोनों में बेंडिंग इसलिए ऑब्जर्व हो रही है क्योंकि यहाँ पर ट्रांसपेरेंट कैप है और यहाँ पर टिप एक्सपोज्ड है, तो यहाँ पर Auxin की सिंथेसिस हो रही है। इसमें हमने ये पढ़ा। अब नीचे ये दो एक्सपेरिमेंट और हैं, इसके बारे में सुनो अब ध्यान से, इसके बारे में ध्यान से सुनना। होता क्या है, होता क्या है, ध्यान से सुनना। पहले लाइट दिए जाती है, लाइट देने के बाद इस टिप पे क्या बना लेते हैं बच्चों, ऑक्सिन्स वगैरह बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं, ऑक्सिन्स वगैरह बना लेते हैं। ठीक है, ये क्या है, कोलियोप्टाइल है। कोलियोप्टाइल का मतलब क्या है, शूट का एपेक्स है। ठीक है, शूट का एपेक्स है। अब इसको कट कर लिया जाता है, ये एपेक्स को इसके बाकी के पोर्शन से हटा दिया गया। जैसे यहां पर मैंने अभी आपको बताया था ना, फिर से रिकॉल करो, ये देखो यहां पर क्या किया गया था, शूट एपेक्स लिया गया था, लाइट पास कराई गई थी, Auxin बनाया गया था और हटा लिया गया था। ये कैप और ये कोलियो बाकी का शूट का पोर्शन अलग अलग हो गया था। अब हम क्या करेंगे, इसको जोड़ेंगे। ठीक है, वापस से जोड़ेंगे। देखो चलो जोड़ देते हैं, बट जब आप जोड़ेंगे ना तो इनके बीच में, इनके बीच में हम प्लेस कर देंगे किसको, इनके बीच में हम प्लेस करेंगे माइका को। ठीक है, किसको प्लेस कर रहे हैं बच्चों, माइका। This is mica. अच्छा, आपको पता होगा बच्चों माइका क्या होता है, माइका इम्परमिएबल होता है।
है ना, किसी चीज को पास नहीं करने देगा। तो Auxin यहाँ पर बहुत सारे बने पड़े हैं, बट Auxin का बनना जरूरी नहीं है। हमने पढ़ा था ना Auxin का ट्रांसपोर्ट भी जरूरी है। अब होगा क्या, यहां से आप लाइट दे रहे हो तो Auxin को इस वाले साइड में जाकर के ट्रांसपोर्ट हो जाना चाहिए, बट माइका क्योंकि इम्परमिएबल होता है ये इस ट्रांसपोर्ट को होने ही नहीं देगा। Transport will not take place. तो लिख दे हैं no auxin transport will occur, no auxin transport will occur since mica is impermeable, therefore no differential growth, therefore no differential growth and therefore no bending, कोई बेंडिंग नहीं होगी। ठीक है, सेकेंड एक्सपेरिमेंट में क्या करेंगे, काट के अलग कर दिया है। कब काट के अलग किया है? जब Auxin की सिंथेसिस हो रखी है। अब इनको जोड़ेंगे, लेकिन इनके बीच में हम क्या रखेंगे बच्चों, इनके बीच में हम रखेंगे जिलेटिन की कवर। इनके बीच में हम क्या रख रहे हैं, जिलेटिन रख रहे हैं। This is gelatin. एक सेकेंड, जिलेटिन, जो जिलेटिन होता है ना बच्चों, you know it is permeable. तो होगा क्या, ये जो Auxin बने हैं ये अच्छे खासे रूप में ट्रांसपोर्ट किए जा सकते हैं। ट्रांसपोर्ट होने की वजह से सारे के सारे ऑक्सिन्स यहाँ पर आ जाएंगे, तो ट्रांसपोर्ट ऑफ Auxin होगा। तो Auxin के ट्रांसपोर्ट से डिफरेंशियल ग्रोथ भी होगी, that means uneven growth. किधर की तरफ, अगर हम लाइट इधर से दे रहे हैं, अगर हम लाइट इधर से दे रहे हैं तो Auxin सारा का सारा इधर इकट्ठा हो रहा है, तो इधर का ज्यादा ग्रो करेगा, उधर की तरफ झुक जाएगा, तो बेंडिंग ऑब्जर्व होगी, बेंडिंग प्रेजेंट होगी। अब देख लो वाला डायग्राम और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। यहां पर देखो ये क्या लिया हुआ है, दोनों के बीच में टिप और बाकी के पोर्शन के बीच में क्या इंसर्ट किया हुआ है, जिलेटिन। तो जिलेटिन अभी हमने देखा ना परमिएबल होता है, तो Auxin का ट्रांसपोर्ट करा देगा, तो देखो बेंडिंग हो रही है। यहां पर क्या रखा हुआ है, माइका। माइका इम्परमिएबल होता है, ट्रांसपोर्ट नहीं होने देगा, तो ट्रांसपोर्ट नहीं होने देगा तो बेंडिंग नहीं होगी। तो इन दोनों से क्या पता चला, जैसे यहां पर तो वही पता चला कि टिप जरूरी है, टिप को छुपा दो, काट दो, नहीं हो रहा। यहां पर क्या पता चल रहा, ट्रांसपोर्ट जरूरी है भैया, सिंथेसाइज तो तुम करवा ले रहे हो, देखो यहाँ पर टिप थोड़ी काटा है, मतलब Auxin की सिंथेसिस हो रही है, बट क्योंकि ट्रांसपोर्ट नहीं हो पा रहा तो बेंडिंग नहीं हो रही है, है ना। तो हम कंक्लूजन लिखते हैं यार, ओवरऑल कंक्लूजन लिखते हैं। तो पहला कंक्लूजन हमने ड्रॉ किया कि टिप जरूरी है Auxin की सिंथेसिस के लिए, बहुत बढ़िया बात।
अभी जो जिलेटिन वगैरह था, ठीक है, उसमें हमने क्या देखा, देखो इसमें लिखा हुआ है कि अगर हम टिप को रिमूव कर दें या कवर कर दें ओपेक मटेरियल से तो कोई बेंडिंग ऑब्जर्व नहीं हो रही है, क्योंकि कोई Auxin नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि टिप एब्सेंट था। ये तो हमने टिप के रिस्पेक्ट में लिखा है, है ना। दूसरा हम क्या लिख सकते हैं, दूसरा हम क्या लिखेंगे, Auxin, एक सेकेंड कलर चेंज करना पड़ेगा। जो सेकेंड कंक्लूजन हम ड्रॉ करेंगे, auxin transport is necessary. Auxin का ट्रांसपोर्ट भी जरूरी है। ट्रांसपोर्ट होगा तभी क्या होगी बच्चों, डिफरेंशियल ग्रोथ होगी, और तभी क्या होगा, बेंडिंग होगा। तो शुरुआत में देखो हमने सिर्फ लिख दिया था, एक सेकेंड आपको दिखाती हूँ। शुरुआत में हमने सिर्फ लिख दिया था कि Auxin के बाद उसका ट्रांसपोर्ट होना ज़रूरी है। यहाँ पर देखो कि Auxin के बनने के बाद ट्रांसपोर्ट होना ज़रूरी है, तभी बेंडिंग हो रहा है। इसका हमने प्रूफ भी कर दिया वो माइका और जिलेटिन का लेकर के, जो इम्परमिएबल था वहाँ ट्रांसपोर्ट नहीं हुआ तो बेंडिंग नहीं हुई है। तो यार आपको लग रहा होगा यार Auxin और कितना पढ़ेंगे, Auxin बच्चों पढ़ना पड़ेगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है auxin with respect to the PGR, है ना। इसी में तुम इतनी डिस्कवरी रिलेटेड पढ़ते हो और कहीं नहीं पढ़ते बिकॉज एनसीईआरटी में दिया हुआ है विद डायग्राम विद एक्सपेरिमेंट। इसके बाद एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है, बच्चों को लगता है ना डार्विन को क्रेडिट मिला है इनकी डिस्कवरी का, डार्विन को क्रेडिट मिला है फोटोट्रॉपिज्म का। किसको क्रेडिट मिला है इनकी डिस्कवरी का? डिस्कवरी का क्रेडिट जाता है इनको, एफ डब्ल्यू वेंट को। इन्होंने ही टर्म दिया था Auxin का, and he was the one who was credited with the with the discovery of auxin. तो Auxin को इन्होंने कहां से आइसोलेट किया था? ओट के कोलियोप्टाइल से। कोलियोप्टाइल बच्चों फिर से लिख रही हूं, कोलियोप्टाइल का मतलब होता है शूट एपेक्स, है ना, और ओट इज अवेना सटाइवा, तो आपको ओट का साइंटिफिक नेम याद रखना है। इसको अवेना कर्वेचर टेस्ट भी बोलते हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, इसको समझने के लिए एक हम फ्रेश स्लाइड लेते हैं यार, ठीक है। हम फिर से क्या करेंगे, कोलियोप्टाइल बनाएंगे। किसका कोलियोप्टाइल है? ओट का कोलियोप्टाइल है, क्योंकि एफ डब्ल्यू वेंट ने ओट की कोलियोप्टाइल पर एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है, ओट के कोलियोप्टाइल पर एक्सपेरिमेंट किया था। ये हमने बना लिया टिप। अब हम क्या करते हैं यार, अब हम देंगे लाइट। क्या पास करा रहे हैं बच्चों? लाइट को पास करा रहे हैं, ठीक है। अब क्या होता है, यहां पर बहुत सारा टिप पर Auxin बन जाएगा, ठीक है।
Auxin के ट्रांसपोर्ट से पहले, मतलब जैसे ही Auxin बनता है ना, इन टिप को क्या कर लिया जाता है, कट कर लिया जाता है। ये एक कोलियोप्टाइल के साथ नहीं किया गया है, ये बहुत सारे कोलियोप्टाइल के साथ किया गया है। That means बहुत सारा कैप ले लेते हैं ये, ठीक है, इसको कट कर लेते हैं। इस कटे हुए पोर्शन में क्या है, खूब सारे Auxin है, ठीक है। This is removed tip, removed tip या removed shoot apex and there is a presence of lot of auxin, और बाकी का पोर्शन ऐसे एज it is, इनका हमें ऐसा कोई काम नहीं है, ठीक है। अब क्या करते हैं, मैंने बताया ना ये एक कोलियोप्टाइल के साथ नहीं करते, ये ऐसे बड़े सारे कोलियोप्टाइल के साथ करते हैं, Auxin बना बना के काट देते हैं। काटने के बाद क्या करते हैं, इसको अगार पर रखते हैं। अब मैं इसको डायग्रामेटिकली समझाऊंगी क्योंकि उससे ज्यादा बढ़िया समझ में आता है। देखो, इन्होंने एक ग्रीन कलर की कोलियोप्टाइल ली, पूरी की पूरी ग्रीन थी, ये पूरी की पूरी कैसी थी, ग्रीन थी, ठीक है। इसके बाद इन्होंने इसको क्या प्रोवाइड किया बच्चों, इन्होंने इसको प्रोवाइड किया लाइट, ठीक है, क्योंकि Auxin की सिंथेसिस लाइट के प्रेजेंस में होती है। और इन्होंने भर भर के Auxin बना लिया। Auxin पिंक कलर से दिखाया गया है, मतलब ये पिंक शेडेड है ना, इसका मतलब क्या है कि यहाँ Auxins बन गए। Auxins बन गए हैं किसके कोलियोप्टाइल पर, अवेना के कोलियोप्टाइल पर। फिर देखो यहाँ पर चाकू रखा हुआ है, ये चाकू क्या करता है, इसको कट कर देगा। कट करके इन्होंने देखो इस वाले Auxin को निकाल लिया है, ठीक है। ये कटा हुआ पोर्शन है, इसमें क्या है, Auxin है। अब क्या होता है, इस Auxin को देखो किस पर रख रहे हैं, एक अगार के ब्लॉक्स पर रख रहे हैं। ये क्या है, व्हाइट वाला, ये व्हाइट वाला बच्चों अगार का ब्लॉक है, और ये पिंक वाला क्या है, ये पिंक वाला शूट एपेक्स है। और इस शूट एपेक्स में भर भर के क्या है, Auxins है, भर भर के क्या है, Auxin है। अब आपको पता है ना Auxin के पास प्रॉपर्टी है नीचे जाने की, ट्रांसपोर्ट होने की, क्योंकि आपको पता है ये नीचे की तरफ जाते हैं, तभी तो उसकी ट्रांसपोर्ट को बेसिपिटल बोलते हैं। तो देखो ये नीचे की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। यहां पर भी आप देखो होगा क्या, कुछ टाइम के बाद ये पूरा का पूरा Auxin जो अभी इस कैप पर था, ये धीरे धीरे पूरा का पूरा डिफ्यूज होकर के कहाँ आ गया, अगार ब्लॉक में। अगार ब्लॉक पहले व्हाइट कलर का दिखाई दे रहा है, अब पिंक कलर का हो गया है। क्यों? क्योंकि सारा का सारा Auxin जो इस शूट एपेक्स में था वो डिफ्यूज हो रहा है नीचे। तो देखो लिखा हुआ है auxin diffuses into agar block, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब इस अगार ब्लॉक को इस्तेमाल करेंगे। देखना कैसे करेंगे। पहले इन्होंने एक डीकैपिटेटेड स्टंप लिया, मतलब डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल ली, इसके ऊपर इसकी कोई टिप भी नहीं है ना इन्होंने अगार को प्लेस किया, तो आप देखो कोई बेंडिंग नहीं दिखाई दे रही है। अब इन्होंने क्या किया, एक डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल ली। डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल का मतलब क्या होता है, वो कोलियोप्टाइल जिसके पास कोई कैप नहीं है, तो ऐसे कोलियोप्टाइल को उठाएंगे और उसके ऊपर क्या रखेंगे, उसके ऊपर अगार की ब्लॉक रखेंगे। बट ये नॉर्मल अगार नहीं है बच्चों, ये वो वाला अगार है जिसमें Auxin भरा हुआ है, देखो, ठीक है, Auxin भरा हुआ है। अब क्या करता है ये ना थोड़ा साइड में करके रखते हैं, साइड में करके रखते हैं, तो होगा क्या, यहां पर जितने भी ऑक्सीजन्स हैं, ऑक्सीजन्स की प्रॉपर्टी है ना डिफ्यूज होकर के नीचे आने की, तो ये नीचे आ जाएंगे। तो आप सोच रहे होगे मैम अभी तक तो हमने पढ़ा था कि Auxin उल्टे तरफ आते हैं। बच्चों उल्टे तरफ तब आते हैं जब उनको लाइट मिलती है, जब उनको लाइट मिलती है। यहां पर कोई लाइट वाइट नहीं है, बिना लाइट में वो ये सब करा रहे थे। लाइट तो यहीं दे दी थी Auxin बनाने के बाद, यहां पर बिना लाइट के बना रहे थे, तो जैसे है वैसे ही उसी डायरेक्शन में नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर खूब सारे ऑक्सीजन्स आ गए। अब यहां पर खूब सारे ऑक्सीजन्स आ जाएंगे तो क्या होगा, इस वाले साइड में ग्रोथ ज्यादा होगी, इस वाले साइड में ग्रोथ ज्यादा होगी मतलब अनइवन ग्रोथ हो रही है, that means differential growth हो रही है, और उसी डिफरेंशियल ग्रोथ की वजह से ये इधर का साइड ज्यादा ग्रो करेगा, भारी हो जाएगा, और दूसरी तरफ क्या हो जाएगा बच्चों, झुक जाएगा। एक सेकेंड, रब हो गया है, डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल, ठीक है, क्या हो जाएगा, झुक जाएगा, ठीक है। एक इन्होंने नहीं दिया हुआ है, आप देखो बहुत अच्छे से दिखा रहे हैं ऑक्सीजन, Auxin का डिफ्यूजन। देखो धीरे धीरे Auxin जो इनके पास था इधर से खाली होकर के इधर जा रहा है, तो इधर का ग्रोथ ज्यादा होगा तो उधर की तरफ ये झुक जाएगा। एक और होता है, मैं आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ। मान लो ये कोलियोप्टाइल है, ठीक है, एक और एक्सपेरिमेंट है, मान लो ये कोलियोप्टाइल है, इस कोलियोप्टाइल पर हम यहाँ पर अगार ब्लॉक प्लेस कर दें। This is अगार का ब्लॉक, this is अगार का ब्लॉक, और ये अगार का ब्लॉक किससे डिफ्यूज है, it is diffused with auxin. तो कोई डिफरेंशियल ग्रोथ होगी? सोचो, दो तीन सेकेंड दे रही हूं, सोचो, ठीक है। सोचने के बाद मैं आपको बताऊंगी कोई ग्रोथ होगी या नहीं होगी। सोच लिया होगा, तो अब सुनना है आंसर। इधर में कोई ग्रोथ नहीं होगी क्योंकि Auxin इधर भी डिफ्यूज करेगा, Auxin जो यहाँ पर होगा वो इधर आ जाएगा, जो इधर साइड होगा वो इधर आ जाएगा। तो दोनों तरफ Auxin मिलाना, दोनों तरफ ग्रोथ होगी सीधा सीधा, डिफरेंशियल ग्रोथ तो हुई नहीं। तो यहां पर आप देखोगे तो कोई बेंडिंग नहीं मिलेगा, कोई बेंडिंग नहीं मिलेगा। तो ये सब कुछ बताने वाले कौन थे? ये सब कुछ बताने वाले एफ डब्ल्यू वेंट थे, इसीलिए सारा का सारा क्रेडिट इनको मिल गया। एक और एक्सपेरिमेंट करा सकते हैं, जैसे अभी हमने अगार ब्लॉक इधर रखा है, एक और किया था इन्होंने, ध्यान से सुनना, नीचे बना देती हूँ बच्चों। ये मान लो क्या है, डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल है, ठीक है, ये क्या है बच्चों, डीकैपिटेटेड कोलियोप्टाइल। अब अगार की ब्लॉक रखते, इन्होंने इधर रख के देख लिया था, इधर भी रख के देखा था दूसरे तरफ, तो क्या था, यहाँ पर बहुत सारे Auxin होंगे, सीधा का सीधा नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर आ जाएंगे Auxin, यहां पर ग्रोथ ज्यादा होगी, यहां पर ग्रोथ ज्यादा होगी तो ये ग्रोथ ज्यादा होने की वजह से इधर की तरफ ये झुक जाएगा, ठीक है, इधर की तरफ ये झुक जाएगा। तो इसको बना लो थोड़ा सा झुका हुआ, और यहाँ पर ये उसका, ये यहाँ पर क्या रखा है इन्होंने, अगार का ब्लॉक रखा हुआ है, ठीक है। तो जिधर की तरफ ग्रोथ करते हैं, मतलब आप ये कह सकते हो इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, ब्लॉक इधर रखा झुका उधर, ब्लॉक इधर रखा झुका उधर, है ना। सो, ऐसी ग्रोथ को हम डिफरेंशियल ग्रोथ बोल रहे हैं, और ये तब तभी हो रहा है जब Auxin बन रहा है और उसकी ट्रांसपोर्ट हो रही है। ये सब बताने वाले एफ डब्ल्यू वेंट थे। इवन इन्होंने ये भी बताया था कि जितने अमाउंट में Auxin जाएगा वो उतना ही ग्रोथ होगा, मतलब ग्रोथ प्रोपोर्शनल है Auxin के कंसंट्रेशन पर, Auxin के अमाउंट पर, Auxin की क्वांटिटी पर। तो ये इंपॉर्टेंट, ये प्रीवाई क्यू का भी क्वेश्चन है बच्चों कि एफ डब्ल्यू वेंट ने क्या बताया था, उन्होंने Auxin का क्वांटिटेटिव रोल बताया था, क्वांटिटेटिव रोल ऑफ Auxin. इसका क्या मतलब है कि जो कर्वेचर है, कर्वेचर मतलब कितना बेंड कर रहा है, कितनी ग्रोथ हो रही है, that was proportional to the amount और quantity of auxin. Everything was told by F W Went. तो अभी तक आप देख रहे हो बच्चों सिर्फ Auxin की डिस्कवरी हमने पढ़ी है लगभग आधे घंटे या चालीस मिनट, ठीक है। अभी Auxin खत्म नहीं होता है, अभी तो हमने सिर्फ डिस्कवरी पढ़ी है, अभी तो भैया बहुत कुछ बचा हुआ है, है ना। आ जाओ, ठीक है। ये सारा एक्सपेरिमेंट्स आपने याद रखना है बच्चों। देखो ये एक्सपेरिमेंट एनसीईआरटी में भी है, सारा कुछ हमने पढ़ लिया है, ठीक है। लाइट के प्रेजेंस में मूवमेंट हो रही है, अगर कैप हटा दो तो कोई बेंडिंग नहीं हुई, ठीक है। कैप को अगर कवर कर दो तो भी कोई बेंडिंग नहीं हो रही है, अगर ट्रांसपेरेंट से करोगे तो बेंडिंग हो रही है। एक्सपेरिमेंट हमने सारा कवर कर लिया है, ठीक है। अब हम बात करते हैं आइसोलेशन की। तो एक आइसोलेशन तो हमने कवर कर लिया जो किसने किया था, एफ डब्ल्यू वेंट ने। कहाँ से निकाला था, ओट के कोलियोप्टाइल से। बट सबसे पहली बार कहाँ से आइसोलेट किया गया था, it is isolated from, it was isolated from human urine. It was isolated from human urine. Actually urine का खासा कोई रोल होता नहीं है, मतलब यू, मतलब हमारे बॉडी में, सॉरी यूरिन का नहीं, हमारे बॉडी में Auxin का कोई रोल होता नहीं है। There is no such metabolic role inside our body. तो जो हमारे अंदर काम की नहीं होती, वेस्ट को क्या करता है शरीर, बाहर निकाल देता है।
ठीक है, तो यूरिन के थ्रू Auxin को एक्सक्रीट आउट कर दिया गया था। ठीक है, तो सबसे पहली बार ह्यूमन यूरिन से ही निकाला गया था। और आप देखोगे कि ज्यादातर जो पीजीआर्स है ना, उनका जो सोर्स है वो एनिमल सोर्स ही है। यहाँ पर भी देखो, बट एफ डब्ल्यू वेंट को टेंशन थी कि यार ये तो एनिमल सोर्स है, तो वो लगे रहे, किसमें लगे रहे कि प्लांट से निकाला जाए। तो अल्टीमेटली वो सक्सेसफुल हो गए थे, उन्होंने ओट के कोलियोप्टाइल से भी Auxin की सिंथेसिस एक्सट्रैक्शन कर ली थी। ठीक है, उसके बाद इसका प्रिकर्सर क्या कौन होता है बच्चों, ये आपको याद रखना है, एक मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर है उसमें भी पढ़ना होगा। ठीक है, तो इसका प्रीकर्सर है एक अमीनो एसिड जिसका नाम है ट्रिप्टोफैन। इन केस अगर ट्रिप्टोफैन नहीं होता तो याद रखना है इसको चाहिए होता है एक mineral element that is zinc. ठीक है, ये उस वाले चैप्टर में भी है। तो आइसोलेशन याद रखना है, प्रीकर्सर याद रखना है, और आइसोलेशन में एक पॉइंट और लिख देती हूँ, it was isolated from oat of coleoptile, sorry उल्टा लिख रही हूँ, from coleoptile of oat, from coleoptile of oat. ये किसने किया था बच्चों? ये किया था एफ डब्ल्यू वेंट ने। इनका नाम एनसीईआरटी में है। ठीक है, और इन्होंने क्योंकि अवेना पे किया था, मतलब ओट पर किया था। एक सेकेंड, एक चीज और दिखा देती हूँ, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, तो ओट के कोलियोप्टाइल बेंड कर रहे थे, कर्व कर रहे थे ना, इसलिए इसको अवेना कर्वेचर टेस्ट भी बोलते हैं। आ जाओ वापस बैक टू दी स्लाइड। इसके बाद ये अकर कहाँ होंगे बच्चों, ये अकरेंस कहाँ पर होती है? They are found at apex. किसके एपेक्स में मिलते हैं? They can be present at shoot apex और they can be present at root apex. हमेशा टिप पर ही मिलेंगे। एपेक्स का मतलब होता है टिप, ठीक है, ठीक है, तभी हम इसको बोलते हैं पोल्स पर सिंथेसाइज होते हैं तो पोलर सिंथेसिस है। टाइप्स में दो टाइप्स आपने याद रखनी है, एक नेचुरल ऑक्सिन्स। नेचुरल ऑक्सिन्स का मतलब है प्लांट सोर्स से जिनको निकाला जाए। देखो, they are isolated from, they are isolated from plants, और उन प्लांट्स में कौन से हैं? I A A, indole three acetic acid, indole three butyric acid, NCERT में लिखा हुआ है। और एक होता है सिंथेटिक। सिंथेटिक का मतलब क्या होता है? जिनको आर्टिफिशियली बनाया जाता है। ठीक है, तो आर्टिफिशियल में क्या क्या है बच्चों? टू फोर डी, टू फोर का मतलब फुल फॉर्म क्या है? Dichlorophenoxy acetic acid. Two four five T तुम रिएजेंट्स पढ़ते होगे केमिस्ट्री में, ट्राइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड, और एक N A A, naphthalene acetic acid. ठीक है, ऑल these auxins चाहे सिंथेटिक हो चाहे नेचुरल हो, इनको बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं बच्चों एग्रीकल्चर में और हॉर्टिकल्चर प्रैक्टिसेस में। क्यों? ये तो हमें तब पता चलेगा जब Auxin के यूजेस क्या होते हैं और उनके फंक्शन क्या होते हैं, है ना। तो चलो आओ पढ़ते हैं, आओ पढ़ते हैं एक एक करके फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स और फंक्शन।
अब मैं आपको इसमें निमोनिक्स समझाऊं बच्चों तो आप निमोनिक्स ही याद करते रह जाओ कि सीधी सादी कोई निमोनिक्स मिलती नहीं है, तो आपने, अ, थोड़ा समझ के याद करोगे तो ज़्यादा टाइम तक याद रहेगा, रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो स्टार्ट करते हैं यार, Auxin का स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला लिखा हुआ है एब्सिशन। तो हमने एब्सिशन ऑलरेडी समझ के रखा हुआ है। What is abscission? Abscission का मतलब होता है फ्रूट, फ्लावर, लीव्स का झड़ना। तो यार ये तो हमने पढ़ा था नेगेटिव रिस्पेक्ट है ग्रोथ का, और हम पढ़ते हैं Auxin तो ग्रोथ कराता है, तो एब्सिशन कैसे आ गया? अब सुनो, एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है इट प्रिवेंट एब्सिशन। ध्यान से सुनना, it prevent abscission of younger flowers, younger flowers, fruits, younger flowers, fruits and leaves. इनका एब्सिशन नहीं होने देते यार, क्योंकि ये तो भैया प्लांट को चाहिए। तो किसका कराते हैं abscission? They promote abscission of older flower, fruits and leaves, क्योंकि वो तो बूढ़े हो चुके हैं ना, उनका काम हो चुका है यार, अब उनको गिर जाना चाहिए, क्योंकि फालतू में वो पेड़ पे लग रहे हैं और पेड़ की एनर्जी और सोर्स यूटिलाइज कर रहे हैं। तो उन केस में वो बूढ़े वाले को गिरा देता है, यंग वालों को रखा रहता है। फिर एक लिखा हुआ है apical dominance. What is apical dominance? Dominance का मतलब तो आपको पता है, हमारे घर में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, चाहे हो सकता है बहुत सारे सिबलिंग्स हैं, तो उसमें कोई डोमिनेंट होता है, उसी की बात मानी जाती है, ठीक है। तो डोमिनेंस you know, apical का मतलब एपेक्स की डोमिनेंस, ठीक है, किसकी डोमिनेंस? एपेक्स की डोमिनेंस। अब ध्यान से सुनना, मैं यहां पर एक बना रही हूं एपेक्स। किसकी एपेक्स है ये? ये है शूट की एपेक्स, ये शूट है, ध्यान से सुनना तब समझ में आएगा। दिस इज शूट, ये है शूट बच्चों, और ये है शूट का एपेक्स, शूट एपेक्स, ठीक है। तो आपको शूट एपेक्स पे एक बड बन रहा है, इस बड को क्या बोलते हैं? एपिकल बड। क्या बोलेंगे बच्चों? एपिकल बड। तो एपिकल बड कहां पर है? एपेक्स पे बना है। ये बड का काम क्या है? ये बड का काम है बच्चों ग्रोथ कराना। तो ये ग्रोथ कराएगा, तो जिस स्टेम की हाइट अभी इतनी है वही स्टेम आपको कुछ टाइम बाद, एक सेकेंड, कुछ टाइम के बाद इतना बड़ा होता हुआ दिखाई देगा, है ना। तो एपिकल डोमिनेंस से प्लांट को क्या मिल रही है? इतनी बड़ी हाइट हो गई यार एक प्लांट की, पहले पिद्दू सा था, अब देखो एपिकल बड की वजह से इसकी हाइट इतनी हो गई, पहले सिर्फ इतनी थी। दैट मीन्स एपिकल डोमिनेंस से प्लांट को क्या मिला, लिख लेते हैं, एपिकल डोमिनेंस से प्लांट की हाइट बढ़ गई। और एपिकल डोमिनेंस से हमने क्या पढ़ा? It is the dominance of Dominance of apical bud. But क्या सिर्फ इतना ही पढ़ना है? नहीं बच्चों, क्या मतलब होता है, ये करता क्या है एक्चुअली, ये देखो। अगर मैं यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर एक स्टेम बना रही हूँ, तो अभी हमने पढ़ा कि स्टेम की हाइट बढ़ जाती है। कौन कराता है? एपिकल बड कराता है। ये बनाती हूँ यहाँ पर एपिकल बड। साइड में भी बर्ड्स होंगे ना, जो साइड में बर्ड लगे होते हैं उनको क्या बोलते हैं? साइड वालों को हम बोलते हैं लेटरल बर्ड। ये सारे के सारे क्या हैं? लेटरल बर्ड हैं। तो अगर लेटरल बर्ड ग्रो करेगा तो साइड वे ग्रोथ होगा, प्लांट फैलेगा, ऐसे फैलेगा। कुछ प्लांट आपने देखा होगा ऐसे साइडवेज फैलते हैं, और कुछ प्लांट आपने देखा होगा ऐसे लॉन्गिट्यूडनली बड़े होते हैं। साइडवेज कब फैलेंगे? जब लेटरल बर्ड ग्रो करेगा। लंबे कब होंगे? जब एपिकल बर्ड ग्रो करेगा। तो जब एपिकल बर्ड प्रेजेंट है, कौन सा बर्ड प्रेजेंट है बच्चों? जब एपिकल बर्ड प्रेजेंट है, ठीक है, तो इन बर्ड की ग्रोथ नहीं होती है। लेटरल बर्ड कह सकते हो या ऐसे बर्ड को हम एक्सिलरी बर्ड बोलते हैं, ठीक है। इनकी ग्रोथ गेट्स इनहिबिटेड, ठीक है, मतलब जब एपिकल बर्ड प्रेजेंट है उनका ही राज चलेगा, ठीक है, और जब उनका राज चलेगा तो उनकी हाइट क्या होती जाएगी? बढ़ती चली जाएगी। तो अगर हमें किसी प्लांट की हाइट चाहिए तो एपिकल बड वहां पर होना चाहिए और उस टाइम पर लेटरल बड की ग्रोथ नहीं होनी चाहिए। ये सब कौन कराता है? Auxin, क्योंकि एपेक्स पर कौन मौजूद है? एपेक्स पर Auxin मौजूद होता है बच्चों। ये सब Auxin की करामात है, है ना। तभी आपने स्कूल में या अगर मम्मी पापा गार्डन गार्डनिंग का शौक है तो आपने देखा होगा माली अंकल के पास एक कैंची होती है, स्कूल में जनरली देखा होगा, वो ऊपर से क्या करते रहते हैं? छटाई करते रहते हैं, मतलब काटते रहते हैं सिर्फ ऊपर टिप टिप को। क्यों? क्योंकि टिप पर क्या प्रेजेंट है? टिप पर प्रेजेंट है Auxin, या ये कह सकते हो टिप पर क्या प्रेजेंट है? एपिकल बड। तो तुम अगर एपिकल बड को कट कर दोगे, एपेक्स ही गायब हो गया, Auxin ही गायब हो गया, तो हाइट नहीं बढ़ती है। तो किसी प्लांट्स में हमें हाइट नहीं चाहिए होती, जैसे हेज प्लांट्स होते हैं तो हेज में आपने देखा होगा ऊपर ऊपर से कट करते रहते हैं, हाइट नहीं चाहिए, ठीक है। बट अगर हाइट चाहिए तो एपिकल बड जरूरी है। एपिकल बड के प्रेजेंट में लेटरल बड ग्रो नहीं करते हैं और ऐसी डोमिनेंस को एपिकल डोमिनेंस बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है cell division and xylem differentiation. इसमें क्या होता है आपको पता है, Auxin क्या करता है बच्चों? It is a plant growth promoter. Promoter में हमने बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स लिखे थे कि कब हम बोलते हैं कि ग्रोथ प्रमोट हो रही है, उसमें सेल डिवीजन था। तो Auxin वहीं पर आपको जनरली दिखाई देता है टिप पर। टिप पर क्या होता है? एपेक्स पर मेरिस्टेम्स प्रेजेंट होते हैं। मेरिस्टेम्स क्या होते हैं? डिवाइडिंग सेल्स होते हैं, है ना। और अगर ग्रोथ चाहिए तो सेल डिवीजन चाहिए। सेल डिवीजन के दौरान सेल एनलार्जमेंट होती है, है ना। तो Auxin की एक प्रॉपर्टी है बच्चों, सेल डिवीजन कराना और जाइलम का Dedifferentiation कराना। तो हम क्या लिखेंगे कि auxins they are responsible for cell enlargement, ठीक है, जो ओवरऑल सेल की ग्रोथ कराएगा और क्या कराएगा, सेल की डिवीजन कराएगा, ठीक है। तो ये सारे उसके फंक्शंस हैं। अब इन फंक्शंस के बेसिस पर इसको यूज किया जा सकता है, इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आओ फटाफट उसके एप्लीकेशंस देख लेते हैं। रूटिंग, फ्लावरिंग, पार्थेनोकार्पी और वीडीसाइड्स, ठीक है। आओ स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है रूटिंग, फ्लावरिंग, पार्थेनोकार्पी और वीडीसाइड्स। रूटिंग का क्या मतलब है? रूटिंग का मतलब होता है they initiate, they initiate rooting in stem cutting. आप शायद बच्चों पढ़ा होगा आपने कि जो कटिंग है ना, ये एक तरीके का क्या होता है, ये एक तरीके का वेजिटेटिव प्रोपगेशन होता है प्लांट्स में। वेजिटेटिव प्रोपगेशन का मतलब जब वेजिटेटिव पार्ट्स को इस्तेमाल किया जाता है रिप्रोडक्शन में। जैसे हम अपने घर वगैरह में आपने देखा होगा कि जैसे रोज़ का प्लांट है, तो रोज़ के प्लांट में कटिंग पॉसिबल है। आपके पास एक ही रोज़ है यार, आपको मज़ा नहीं आ रहा, आपको रोज़ बहुत पसंद है, आपका फेवरेट प्लांट है क्योंकि इसमें बहुत खूबसूरत फ्लावर लगते हैं, आप चाहते हो और, और भी हो, आपको लग रहा है मार्केट से इतने महंगे कौन खरीदे, हम क्या करते हैं इसी से एक और बना लेते हैं। एक और बनाने का मतलब है रिप्रोडक्शन। कैसा रिप्रोडक्शन है? वेजिटेटिव पढ़ेंगे हम। उसमें क्या कर रहे हो आप, आप उसका स्टेम लिए, स्टेम का थोड़ा सा पोर्शन काट लिया, हल्का सा, इतना छोटा स्टेम रोज प्लांट से, और उसको ज़मीन के अंदर लगा दिया। अब आप वेट कर रहे हो यार रूट आ जाए, रूट आ जाए, रूट आ जाए, रूट आ जाए। तो आप एक और काम कर सकते हो, नेचुरली वेट करने से बेटर है आप Auxin स्प्रे कर दो। Auxin का काम है, Auxin उस स्टेम में फटाफट क्या इनिशिएट करा देगा, रूट के फॉर्मेशन को। और उसी रूट के फॉर्मेशन को हम क्या कहते हैं, रूटिंग का मतलब क्या है, रूट का फॉर्मेशन। तो रूट के फॉर्मेशन को हम बोलते हैं रूटिंग। तो रूट आ जाएगी तो रूट हेयर्स आ जाएंगे, फटाफट वो पानी और मिनरल्स को सॉइल से एब्जॉर्ब करने लगेंगे, स्टेम तक भेजेंगे, स्टेम और फलेगा फूलेगा, लीव्स आएगा, प्लांट तैयार हो गया ना। कितने, एक छोटे से स्टेम से, तो उसको बोलते हैं स्टेम कटिंग, ठीक है। स्टेम कटिंग में रूट इनिशिएट करना है, Auxin को स्प्रे कर दो, तो इसलिए बोलते हैं ये रूटिंग करवाता है, ठीक है। जैसे रोज वगैरह में इस्तेमाल होता है बच्चों, रोज वगैरह में आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। फिर है फ्लावरिंग। फ्लावरिंग का मतलब क्या है, फ्लावर के नंबर को क्या करा सकता है बच्चों, इंक्रीज करा सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल पाइनएप्पल में, एनसीईआरटी एग्जाम्पल है पाइनएप्पल। पाइनएप्पल में फ्लावरिंग इंड्यूस करा सकता है बच्चों Auxin, और आपको पता है जितने फ्लावर होंगे भैया फ्रूट भी उतना ही लगेगा, ठीक है। उसके बाद पार्थेनोकार्पी। पार्थेनोकार्पी क्या होता है बच्चों, Seedless fruit formation, seedless fruit formation ये एक तरीका होता है जिससे सीडलेस फ्रूट बन सकता है, और वो भी बिना फर्टिलाइजेशन के, बिना फर्टिलाइजेशन के, बिना फर्टिलाइजेशन के। जैसे फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल ये देखो, पार्थिनो का मतलब क्या होता है? पार्थिनो का मतलब होता है वर्जिन, और कार्पी का मतलब क्या होता है बच्चों? फ्रूट्स। तो इसको वर्जिन फ्रूट्स क्यों बोल रहे हैं? बिकॉज यहाँ पर कोई फर्टिलाइजेशन नहीं हुई, क्योंकि कोई फर्टिलाइजेशन नहीं हुई, सीड नहीं बना, ठीक है, इसीलिए सीडलेस फ्रूट। फॉर एग्जाम्पल आपको तो वैसे पता है पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स बनाना होते हैं, ग्रेप्स होते हैं, ठीक है। टोमेटो में भी हम पार्थेनोकार्पी इंड्यूस करा सकते हैं और टोमेटो भी बिना सीड के तैयार हो सकता है, ठीक है। क्या करोगे आप इसके लिए? ये हमारा क्या है? गाइनोशियम, ये इसका स्टिग्मा, ये स्टाइल, और ये क्या है बच्चों? ओवरी। अगर इस ओवरी में फर्टिलाइजेशन हो तो फ्रूट बनता है, और वो भी कैसा फ्रूट बनता है? सीड वाला फ्रूट बनता है। अगर हम इस Auxin, सॉरी, इस ओवरी पर डायरेक्टली क्या स्प्रे कर दें? Auxin, तो ये ओवरी किसमें कन्वर्ट हो जाएगी? फ्रूट में, ठीक है। बट इसमें कोई सीड नहीं होगा क्योंकि ये विदाउट फर्टिलाइजेशन बनी है, विदाउट फर्टिलाइजेशन ये फ्रूट बना है, ठीक है। So ovary gets converted into fruit without fertilization with the help of auxin. तो ये हमने पढ़ लिया। फिर वीडीसाइड्स, साइड किलिंग, ठीक है। अगर हर्ब को किल करना है हर्बिसाइड, इंसेक्ट को किल करना है इंसेक्टिसाइड, या हर्ब्स क्या होते हैं? छोटे छोटे प्लांट्स ही तो होते हैं। और वीड आपने देखा होगा बच्चों, अगर आपके पास आंगन में या टेरेस में आपने पौधे लगा रखे हैं, मान लो तुलसी का पौधा है, तो तुलसी के पौधे के आसपास आप देखते होगे बहुत छोटे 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 माइन्यूट प्लांट ग्रो कर जाते हैं, जो हमें नहीं चाहिए। हमारा मेन प्लांट तो तुलसी है ना, वो फालतू में ग्रो कर गए हैं, we don't want them, they are unwanted plants. तो हम चाहते हैं उनको मारना, ठीक है। तो उसके लिए हम Auxins का इस्तेमाल कर सकते हैं। कौन से Auxin का? Two four D, that is dichlorophenoxy acetic acid, ठीक है। ये डाइकॉट वीड्स को किल कर देगा, इफेक्टिव फॉर डाइकॉट वीड्स, ठीक है। वीड्स क्या होते हैं? अनवांटेड प्लांट्स। तो आप देखो Auxin का एक ये भी फायदा है। और बच्चों इस टू फोर डी को ना, इस टू फोर डी को एजेंट ऑरेंज, या आपने पढ़ा होगा, इसको डाइऑक्सिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डाइऑक्सिन। और बच्चों इसको इस्तेमाल किया गया था वियतनाम वॉर में, it was used in Vietnam war.
वियतनाम वॉर। अब आपको याद हो हिस्ट्री तो थोड़ा सा याद करो कि वियतनाम की लड़ाई चल रही थी अमेरिका से, है ना। और हम इतने सारे सोल्जर वाली फिल्में देखते हैं, शेरशाह देखी होगी आपने, बॉर्डर देखी होगी, एलओसी देखी होगी। जब लड़ाई करने जाना होता है, या web series Uri attack, I I always pronounce it wrong, maybe this time I am right, yes. तो आपने वो वाली मूवी देखी होगी विकी कौशल वाली, तो आपको पता होगा छुपना पड़ता है अपने आप को, या तो वो देखते हो जो टोपी पहनते हैं उसमें घास फूस लगा होता है, वो ऐसा क्यों करते हैं? So that they can easily hide themselves, या तो पेड़ों के नीचे छुप जाते हैं, है ना। अब अमेरिका को वियतनाम वाले सोल्जर्स दिखाई नहीं दे रहे थे, उनको पता था कि वो इस घने जंगल के नीचे छुपे हुए हैं, है ना। घना जंगल क्यों है? क्योंकि उसकी जो, ये मान लो ये एक पेड़ है, बनाते हैं यार पेड़, इस पेड़ की बड़े बड़े शाखाएं हैं, ब्रांचेज हैं, बड़ी बड़ी इसकी पत्तियां हैं, तो इस पत्तियों में वो क्या थे, वो छुप जा रहे थे, ठीक है। क्या थे, सारे के सारे छुप जा रहे थे, है ना। तो उनको पता था कि सारे के सारे यहाँ बहुत सारे सोल्जर्स छुपे हुए हैं। यहाँ पर उनको पता था कि बहुत सारे इस घने जंगल में घने पेड़ों का इस्तेमाल करके बहुत सारे सोल्जर छुपे हुए हैं। तो उन्होंने क्या किया, इस पे, इस जंगल में डाइऑक्सिन, डाइऑक्सिन में एक केमिकल जो होता है वो टू फोर डी होता है, उसको स्प्रे कर दिया, तो ये सारी पत्तियां झड़ने लगी, सारी पत्तियां झड़ने लगी, ठीक है। डीफोलिएटिंग एजेंट है ये। डाइऑक्सिन क्या होता है? Defoliating agent. It causes defoliation. What it causes? Defoliation. Defoliation का मतलब पत्तियां झड़ने लगी, तो होगा क्या, ये सारे झड़ जाएंगे और ये सारे एक्सपोज हो जाएंगे, और इसी का इस्तेमाल करके अमेरिका ने वियतनाम को हरा दिया, ठीक है, सोल्जर्स को मार डाला, ठीक है। तो एक ये भी इस्तेमाल है, हिस्ट्री में इसका इस्तेमाल किया गया है बच्चों। तो हमने सारा का सारा उसका एप्लीकेशन भी पढ़ लिया, और आपको फटाफट याद हो जाए, समझ तो लिया हमने, याद करने के लिए सिर्फ ये स्लाइड याद रखना, सिर्फ ये स्लाइड याद रखना, तुमको पूरा याद रहेगा। ऑक्सिन्स को मैंने चार भाग में डिवाइड कर दिया है, टाइप्स में, फंक्शन में, यूजेस में, अकरेंस में। अकरेंस हमने ऑलरेडी पढ़ लिया, एपेक्स में मिलते हैं शूट और रूट के। Types I A A, I B A natural होता है, सिंथेटिक टू फोर डी होता है, टू फोर फाइव टी बी होता है और एन ए ए होता है, ठीक है। फंक्शन में हमने पढ़ा एपिकल डोमिनेंस, एब्सिशन पढ़ा है, सेल डिवीजन पढ़ा है, जाइलम Dedifferentiation पढ़ा है। और इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं हम? रूट लाने में, फ्लावर लाने में, पार्थेनोकार्पी कराने में और वीडीसाइड कराने में। सिर्फ ये याद रखोगे सारा हो जाएगा। तुम चाहो तो सिर्फ ये बना करके वो सारे पॉइंट्स यहीं इंक्लूड कर सकते हो एक पेज पे, तो तुम्हें सिर्फ एक ही पेज पढ़ना पड़ेगा जब तुम रिवाइज करोगे बच्चों, ठीक है। सो यस, क्योंकि क्वेश्चन ही डायरेक्ट आता है एनसीईआरटी से। इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे बच्चों?
इसके बाद हम पढ़ेंगे Gibberellins. क्या पढ़ेंगे? Gibberellins. तो Gibberellins कैसे पढ़ेंगे, आओ फटाफट पढ़ते हैं। Gibberellins की अगर हम बात करें यार, ठीक है, Gibberellins की बात करें तो इसको कहां पर देखा गया था? जापान में। किसने ऑब्जर्व किया था? जापानीज फार्मर्स ने ऑब्जर्व किया था। जापानीज फार्मर्स, जापानी फार्मर्स में क्या ऑब्जर्व किया था? अनयूजुअल राइस की सीडलिंग्स। राइस की खेती थी ना, तो राइस के खेत में उन्होंने कुछ अनयूजुअल राइस के सीडलिंग्स देखे। अब तुम सोच रहे होगे कि मैम उसको अनयूजुअल क्यों बोला, ये बाकियों से अलग दिख रहा था बच्चों। क्यों? क्योंकि वो राइस का जो प्लांट था वो एक्सेसिव टॉल था, तो बाकियों से अलग दिख हो गया ना, अनयूजुअल। वो उसकी जो स्टेम थी वो बहुत वीक थी और वो स्टराइल था, मतलब कोई सीड कैरी नहीं कर रहा था। तो इन सारे फीचर की वजह से उस जापानीज फार्मर को वो राइस के सीडलिंग कुछ ठीक ठाक नहीं लगे। बाद में पता चला कि वो इतने अलग अनयूजुअल इसलिए थे because they were suffering from, they were suffering from a fungal disease. They were suffering from a fungal disease. उस डिजीज का नाम है बकैन डिजीज, बकैन डिजीज या फुलिश सेडलिंग, या हम उसको क्या बोलते हैं, फुलिश। वाई फुलिश? रीजन ऊपर लिखा हुआ है। और ये सब एनसीईआरटी में बच्चों आपको as it is experimental parts, discovery part बच्चों आपको एज इट इज याद रखना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है कि जापानीज प्लांट के एक पैथोलॉजिस्ट थे ई कुरोसावा, इन्होंने 1926 में ये देखा कि ये जो डिजीज है जो मैंने वहां पर लिखा है that is caused by fungi, और उस फंजाई का नाम क्या है, जिब्रेला फ्यूजिकोराई। क्योंकि जब इस जिब्रेला फ्यूजिकोराई से उन्होंने केमिकल एक्सट्रैक्ट किया और उस केमिकल को हेल्दी प्लांट के साथ रख दिया तो उनको फिर से वही सिम्टम मिले, है ना। देखो लिखा हुआ है with the extract of this fungus he could produce same symptoms of the foolish seedling in healthy plants. तो वो कंफर्म हो गए कि ये वाली बीमारी एक फंजाई कॉज करता है, that is Gibberella fujikuroi. फिर एक और साइंटिस्ट थे यबूत, इनका नाम नहीं है बच्चों, इन्होंने इस फंजाई से एक केमिकल एक्सट्रैक्ट किया जो आज एक हार्मोन बन चुका है प्लांट में, क्योंकि वो प्लांट की ग्रोथ को प्रमोट कराता है, और उसका नाम क्या दिया, जिब्रेलिन। क्योंकि इसका नेचर एसिडिक होता है बच्चों, इसलिए इसको जिब्रेलिक एसिड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जिब्रेलिक एसिड बोलते हैं। और करेंटली 100 से भी ज्यादा जिब्रेलिक एसिड्स हैं, 100 से भी ज्यादा जिब्रेलिक एसिड्स हैं बच्चों, और उनका नाम कैसे रखते हैं, G A one, G A two, G A three and so on, जिसमें से जी ए थ्री को सबसे ज्यादा यूज किया जाता है बच्चों, सबसे ज्यादा स्टडी किया गया है, तो ऑब्वियसली सबसे ज्यादा इस्तेमाल भी इनका ही किया जाता है। इसलिए कभी-कभी डायरेक्टली जी ए थ्री क्वेश्चन में मेंशन होता है और जिब्रेलिक एसिड का एब्रीविएटेड वर्जन जी ए एस होता है। ठीक है, आओ पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे हमने वहां पर पढ़ा था ना कि उनका प्रीकर्सर कौन है, तो यहाँ पर भी हम पढ़ेंगे कि जिब्रेलिक एसिड्स का प्रीकर्सर कौन होता है, ठीक है। तो आओ स्टार्ट करते हैं बच्चों। सो प्रीकर्सर कौन होता है बच्चों इसका? याद करो रेस्पिरेशन वाला चैप्टर हमने पढ़ा हुआ है, तो वहां पर हमने प्रीकर्सर लिखा हुआ है, द प्रीकर्सर। हमने एम्फीबोलिज्म ऑफ क्रेब्स साइकिल पढ़ा था ना, तो वहां पर हमने एसिटाइल कोएंजाइम के बारे में पढ़ा था और वहां पर लिखा था कि एसिटाइल कोएंजाइम रॉ मटेरियल होता है किसके सिंथेसिस के लिए? जिब्रेलिक एसिड की सिंथेसिस के लिए। इसका मतलब क्या है? जिब्रेलिक एसिड को बनाने के लिए they are act as precursor, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स ऑफ Auxin और उनके यूजेस। बट क्यों ना, जैसा मैं आपको बता रही थी ना कि हम सिर्फ एक स्लाइड में सारा का सारा कुछ पढ़ सकते हैं, तो क्यों ना इसी स्लाइड को इस्तेमाल करते हैं, तुम एक ही बार में कवर कर लोगे। आओ फटाफट सबसे पहले इसका पढ़ते हैं फंक्शन। फंक्शन क्या होता है? ये स्टेम की ग्रोथ कराएगा, ठीक है। एक यहाँ पर लिखा हुआ है बोल्टिंग और यहाँ पर लिखा हुआ है सीड जर्मिनेशन। देखो स्टेम ग्रोथ कैसे कराता है, ठीक है। आपको पता है बच्चों, जैसे ये स्टेम है, ये क्या होता है? नोड। ये क्या होता है? नोड। और नोड के बीच वाले हिस्से को क्या बोलते हैं? नोड के बीच वाले हिस्से को क्या बोलते हैं बच्चों? नोड के बीच वाले हिस्से को हम इस वाले हिस्से को क्या बोलते हैं? इंटरनोड। क्या बोलते हैं? इंटरनोड। दिस हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ठीक है। तो अगर हम इंटरनोड की लेंथ इंक्रीज कर दें तो क्या ओवरऑल ओवरऑल स्टेम की लेंथ इंक्रीज नहीं हो जाएगी? देखो कैसे क्या किया जाता है, इन पर जिब्रेलिन को स्प्रे कर देते हैं। किसको? जिब्रेलिक एसिड को स्प्रे कर देते हैं। तो कुछ टाइम के बाद देखा गया है, कुछ टाइम के बाद क्या देखा गया है, यहां पर ड्रॉ करती हूं, जो इंटरनोड की लेंथ है, ये देखो पहले इंटरनोड सिर्फ इतना था, अब वही इंटरनोड कितना लंबा हो गया है। इसको हम बोलते हैं इंटरनोड इलोंगेशन। क्या बोलते हैं? Internode elongation. And this is done by with the help of gibberellic acid. इसीलिए हमने लिखा हुआ है यहाँ स्टेम की ग्रोथ हो रही है, तो they are responsible for growth of the stem. उसके बाद यहाँ पर एक लिखा हुआ है बोल्टिंग। बोल्टिंग वाला प्रोसेस भी इसी से रिलेटेड है, क्योंकि हम क्या बोल रहे हैं कि स्टेम में क्या हो रहा है, इंटरनोड की इलोंगेशन हो रही है। किसकी? और उसी इंटरनोड इलोंगेशन को एनसीईआरटी ने क्या डिफाइन किया हुआ है बच्चों? बोल्टिंग डिफाइन किया हुआ है। क्या डिफाइन किया हुआ है? बोल्टिंग, ठीक है। तो यहां पर लिखते हैं बच्चों, थोड़ा सा तुम लोग वहीं ऐड कर लेना। बोल्टिंग इंटरनोड इलोंगेशन होता है, ये इन्होंने किसमें देखा? ये इन्होंने देखा है रोजिएट प्लांट्स में। किसमें देखा है? रोजिएट प्लांट्स में। और इसका एग्जाम्पल क्या लिखता है एनसीईआरटी? एग्जाम्पल के तौर पर लिखते हैं कैबेज और बीट। बच्चों बंद गोभी कैबेज है तो बंद गोभी सबने देखी होगी। तो आपको ऐसा लगता है कि उसमें जो भी लीव्स है, आपने देखा होगा उसमें स्पेसिफिक अरेंजमेंट होती है, सारी एक लीव्स एक पत्ते के अंदर दूसरा पत्ता, और ऐसा लगता है एक ही पॉइंट से एक ही नोड से निकले हुए हैं, है ना। बट ऐसा नहीं होता बच्चों। आपको पता है जैसे ये एक नोड है, नोड इज नोड क्या होते हैं, they are rich in meristem. तो जो भी कोई ब्रांचेज हो या कोई लीफ हो, ये यहीं से निकलेगी, ये यहीं से निकलेगी, है ना। तो कैबेज वगैरह में क्या होता है, बहुत कंप्रेस स्टेम होती है, तो नोड बहुत पास पास होते हैं, ठीक है। बहुत पास पास होने की वजह से पत्तियां बहुत पास पास निकलती हैं और वो अपने आप को स्पेसिफिकली अरेंज कर लेती हैं, एक रोजिएट अपीयरेंस देती हैं, इसलिए इसको बोलते हैं रोजिएट प्लांट्स, ठीक है। तो अगर हम उस पर जिबलिन स्प्रे करें तो इंटरनोड बड़ा हो जाएगा, नोड दूर दूर चला जाएगा, तो हम स्पेसिफिकली देख सकते हैं नहीं भैया कैबेज में लगता ऐसे है कि सारी की सारी लीव्स एक पॉइंट से निकल रही हैं, बट ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जैसे ही हम इंटरनोड को इलोंगेट करेंगे नोड दूर दूर चला जाएगा और हमें देखने को मिलेगा कि leaves they arise from a specific node, एक ही जगह से सारी पत्तियां नहीं निकल रही हैं, ठीक है। तो उस इंटरनोड इलोंगेशन को हम क्या बोलते हैं बच्चों, बोल्टिंग। बोल्टिंग किस में करा सकता है, ये कैबेज में करा सकता है, बीट में करा सकता है। और इसका क्या काम है, सीड को जर्मिनेट कराना। देखो हमने पढ़ा था ना यार, सीड कभी कभार डॉर्मेंट कंडीशन में चला जाता है, मतलब जर्मिनेट नहीं करता, दैट मीन्स वो कुछ भी नहीं कर रहा है। तो अगर हम चाहते हैं एक डॉर्मेंट सीड को जर्मिनेट कराना तो जिबलिन दे देना चाहिए, क्योंकि यार ये जिबलिन क्या करता है, ये कुछ एंजाइम सिक्रीट करता है। ये क्या करता है बच्चों, they secrete certain hydrolytic enzymes, hydrolytic enzymes. और ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स कौन कौन से हैं, they are amylase for example and they can be protease. ये एंजाइम क्या कराते हैं, they cause immobilization, sorry they cause mobilization, mobilization of nutrients. क्योंकि आप पढ़ोगे बच्चों आगे आने, आने वाले टॉपिक में, सीड इसलिए भी जर्मिनेट नहीं कर रहा होता है। देखो सुनो होता क्या है, ये देखो ये एक सीड है, ये सॉइल है, इस सॉइल में क्या है, इस सॉइल में सीड है, ठीक है। इस सॉइल में कब सीड जर्मिनेट करेगा, जब उसको सारी फेवरेबल कंडीशन मिले। अगर फेवरेबल कंडीशन नहीं मिल रही है, एक्सटर्नल आउट और इंटरनल नहीं करता जर्मिनेट। अब आप सोचोगे जर्मिनेशन का क्या मतलब है, तो मैंने पहले ही बता रखा है, प्लूम्यूल निकल जाए या रेडिकल निकल जाए, हम उसको बोलते हैं सीड जर्मिनेट कर गया। बट ये कराने के लिए उसको क्या चाहिए होता है बच्चों, स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं। क्या चाहिए होते हैं, स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं। अगर ये न्यूट्रिएंट्स ना मिले तो भी एक रीजन होती है कि ये ओवरऑल ना प्लूम्यूल बनाएगा ना रेडिकल, मतलब ओवरऑल सीड जर्मिनेट करेगा ही नहीं। तो अगर हम चाहते हैं कि सीड को न्यूट्रिएंट मिल जाए तो हमें जिबरेलिन का स्प्रे कर देना चाहिए। जिबरेलिन ऐसे एंजाइम्स को बना देता है जो न्यूट्रिएंट का मोबिलाइजेशन शुरू करा देती हैं, मतलब घुमाना शुरू करा देती है, कहीं पर फंसे पड़े हैं तो उनको मूव कराना शुरू करा देती है, सो that वो सीड तक पहुंच जाए और उसको जर्मिनेट करा सके, प्लूम्यूलर रेडिकल निकाल सके। तो ये तीन फंक्शन है। अब इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है, तो इसका इस्तेमाल हम पढ़ेंगे कि फ्रूट को ग्रोथ कराने में लिए होता है, ठीक है। कौन कौन से फ्रूट को ग्रोथ कराता है ये भी एनसीईआरटी में है। सो फ्रूट ग्रोथ में कौन सा एग्जाम्पल दिया हुआ है बच्चों, आप पढ़ते हैं। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि दो फ्रूट के एग्जाम्पल हैं कि ये एप्पल की साइज को इंक्रीज कर सकता है, ठीक है, और एप्पल का शेप इम्प्रूव करता है। यार हम बाजार में जब सेब खरीदने जाएंगे तो छोटे साइज वाला तो लेंगे नहीं, है ना, शेप भी देखते हैं, साइज भी देखते हैं, मतलब हम क्वालिटी देखते हैं। तो फ्रूट की क्वालिटी का मतलब क्या है, फ्रूट अच्छा खासा ग्रो, मतलब ग्रोथ वाली, मतलब अच्छा ग्रोथ वाला सेब मिले, है ना। तो अगर ऐसा चाहिए तो हमें उस पर क्या स्प्रे करना चाहिए बच्चों, जिबरेलिन स्प्रे करना चाहिए। और एक और लिखा हुआ है कि it increases stalk length, stalk length of grapes. अब stalk length of grapes increase से क्या फायदा होगा, देखो हमने पढ़ा है ना कि इसका ओवरऑल काम क्या होता है, स्टेम की ग्रोथ बढ़ाना। मान लो ये अंगूर का प्लांट है, इस अंगूर के प्लांट में ये इसका क्या है, स्टॉक, मतलब स्टेम की लेंथ है, ठीक है। और ये साइड में क्या लग रहे हैं बच्चों, अंगूर लग रहे हैं, एक लग गए, दो, तीन, चार, पांच अंगूर लगा दिए हमने इसमें। लेकिन अगर तुम इस पे क्या स्प्रे कर दो, जिबरेलिक एसिड स्प्रे कर दो, तो जिबरेलिक एसिड जैसे ही स्प्रे करोगे तुम, इसकी जो स्टॉक लेंथ है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। और इसके वजह से अब अंगूर देखो कितने सारे लग सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। और हम अंगूर भी तो वही वाला खरीद के लाएंगे यार जिसमें अंगूर बहुत सारे हों, बहुत सारे हों, ठीक है। तो अगर हम ऐसे अंगूर ज़्यादा चाहिए तो भी उसका स्टेम इंक्रीज कर दो। स्टेम इंक्रीज कैसे करेंगे, जिबरेलिक एसिड को स्प्रे करके, ठीक है। उसके बाद देखो लिखा हुआ है डिलेड राइपनिंग, राइपनिंग डिले करा दो, फ्रूट को पकाने में टाइम करा दो, मतलब टाइम लगा दो, तो उससे क्या होगा, इसका मार्केट पीरियड बढ़ जाएगा, मार्केट पीरियड इंक्रीज हो जाएगा। ऐसा क्यों करते हैं यार, ऐसा क्यों करते हैं यार, हर चीज़ ना डिमांड और सप्लाई का खेल है, ठीक है। तो अगर कुछ टाइम कोई मार्केट में कुछ टाइम के लिए चीज़ गायब हो जाती है तो उसकी ना भूख बढ़ जाती है लोगों में, और जैसे ही वो आती है ना भैया इतनी ज़्यादा सप्लाई हो गई ना कि डिमांड नहीं पूरी कर पाते हैं। तो एक फ़ायदा है, एक इकोनॉमी के रिस्पेक्ट में फ़ायदा है, मार्केट वैल्यू को इंक्रीज कराना है किसी फ्रूट को, किसी की सब्जी को, तो क्या करा देना चाहिए, क्या करा देना चाहिए, राइपनिंग डिले करा देना चाहिए, मार्केट पीरियड बढ़ा देना चाहिए। अगर तुम्हें याद है शायद 2015 का वो टाइम था जब मैगी बैन कर दी गई थी, है ना। तो क्योंकि आपको पता होगा हम बहुत रो रहे थे, बड़े सारे मीम बन रहे थे, क्योंकि उसमें जो उसका मसाला ना जो हमें बहुत टेस्टी लगता है, बना बना के खाते रहते हैं दिन भर, है ना, उसके मसाले के में हमें लेड का कंसंट्रेशन मिला था। तो lead is very harmful, it's a heavy metal, it's a toxic metal, liver kidney damage, सबको डैमेज कर सकता है, ब्रेन को, है ना, कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, टॉक्सिक मेटल है, हैवी मेटल है, लेकिन हम खाते थे भैया, हमें स्वाद से मतलब है। तो जब उनका टेस्ट किया गया तो मैगी में वो सारा कुछ मिला, मैगी के सारे नेस्ले वालों ने खुद ही जहाँ जहाँ डिस्ट्रीब्यूट जिस दुकान पर रखा था ना सबसे ले लिया और खुद ही डंप कर दिया। पाँच छः महीने तक मैगी बिल्कुल गायब, तभी आई थी ये पतंजलि की मैगी, है ना, मैगी तो गायब हो गई। फिर जैसे ही मैगी, मैगी आती थी ना, हम तो हॉस्टलर्स थे उस टाइम पर, if I am if I am not wrong, या तुम्हें भी याद होगा, तो होता क्या था यार, जब हम मार्केट में जाते थे मिलती नहीं थी भैया, पता नहीं कब आ रही है और कब मैगी चली जा रही है। क्यों? क्योंकि एक टाइम तक इतना ज़्यादा डिले हो गया था उसकी सप्लाई में। क्यों? क्योंकि उनको दोबारा से बनाना पड़ा था, तो उसकी मार्केट वैल्यू क्या हो गई, बढ़ गई। तो किसी भी चीज़ का मार्केटिंग बढ़ाना है, मार्केट पीरियड इंक्रीज करा दो, मार्केट वैल्यू बढ़ जाएगी। मार्केट पीरियड कैसे इंक्रीज करा दोगे? गायब ही कर दो उसको, ठीक है। गायब कैसे करोगे? राइपनिंग को डिले करा दो। एक एग्जाम्पल दिया था मैंने वो मैगी वाला, तो ये कौन करा सकता है? जिबलिन करा सकता है। इसके बाद इन्होंने लिखा हुआ है, मतलब लिखा हुआ है इट इंक्रीजेस माल्ट यील्ड, ठीक है। माल्ट यील्ड का क्या फायदा है, देखो समझना है आपको। माल्ट क्या होता है बच्चों? माल्ट ड्राई सीड होता है, ठीक है। आपको पता है कि ब्रूइंग इंडस्ट्री, ब्रूइंग इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री है बच्चों जहां पर अल्कोहलिक बेवरेजेस बनते हैं लाइक बियर, ठीक है। बियर का एग्जाम्पल लो, बियर को बनाने के लिए ना, बियर किससे बनता है? बार्ले के ग्रेन से बनता है, बार्ले के सीड से बनता है। किससे बनता है? It is formed from barley grains, barley की सीड। तो अगर हमें बियर ज्यादा चाहिए तो हमें बार्ले का पौधा ज्यादा चाहिए। बार्ले का पौधा जाने का मतलब है कि बार्ले की सीड्स ज्यादा चाहिए। उन्हीं सीड्स को हम ड्राई करते हैं और उस ड्राई सीड को, किसकी सीड है? बार्ले की सीड, उसको हम क्या बोलते हैं? माल्ट। फिर उसको प्रोसेस किया जाता है, उस फिनोमिना को हम बोलते हैं माल्टिंग, और उस माल्टिंग से मिलती है हमें बियर। तो अगर हम ये बढ़ा दें, इसको बढ़ा दें, माल्ट के यील्ड को बढ़ा दें, मतलब बार्ले के ग्रेन को बढ़ा दें, तो बियर की प्रोडक्शन इंक्रीज नहीं हो जाएगी, है ना। और ये सब कौन कराता है? ये सब कराता है जिबलिक एसिड। इसीलिए क्वेश्चन आता है कि ब्रूइंग इंडस्ट्री में किसको इस्तेमाल करते हैं? ब्रूइंग इंडस्ट्रीज में जिबलिक एसिड को इस्तेमाल करते हैं। ये माल्ट के प्रोडक्शन को इंक्रीज कर देता है, ठीक है, ये लिख लिया।
फिर दो तीन बार से ना पीवाईक्यू में यही क्वेश्चन तुमको मिलेगा कि शुगर केन का प्रोडक्शन कौन बढ़ाता है। शुगर केन का प्रोडक्शन भी जिबलिक एसिड बढ़ाते हैं, क्योंकि गन्ने में हम खाते क्या यार, गन्ने में हम स्टेम ही तो खाते हैं। मान लो गन्ने का ऐसा स्टेम था, इतनी हाइट वाला स्टेम था गन्ना, तो जितना स्टेम होगा उतना ही जूस निकलेगा। अगर हमें जूस निकालना है शुगर केन का ज्यादा, चीनी ज्यादा बनाना है, तो स्टेम भी तो ज्यादा लंबा होना चाहिए। जितना ज्यादा लंबा होगा उतना ज्यादा जूस निकलेगा, उतना ज्यादा चीनी बना सकते हैं। तो ये सब बड़ा करने के लिए मतलब स्टेम को बड़ा करो, और स्टेम बड़ा किससे होता है? जिबलिक एसिड से होता है। तो एनसीईआरटी में एक फैक्ट लिखा हुआ है कि जो शुगर केन का प्रोडक्शन है वो twenty tons, 20 टन्स पर एकड़ बढ़ा सकता है जिबलिक एसिड। तो सीधा सीधा तुम्हें याद रखना है कि शुगर केन के प्रोडक्शन के लिए किसको इस्तेमाल करना चाहिए, जिबलिक एसिड। फिर एक लिखा हुआ है क्विकर मैच्योरिटी। क्विकर मैच्योरिटी का मतलब क्या है, इसके लिए भी समझो। अभी हमने पढ़ा कि ये मैच्योरिटी बाद में भी ला सकता है, उसका हमने रीजन पढ़ा था मार्केट पीरियड बढ़ाने के लिए। फिर हम पढ़ रहे हैं कि जल्दी से भी ला सकता है। जैसे मान लो एक जुवेनाइल पौधा है, ठीक है, ये अपने जुवेनाइल स्टेज में है, ठीक है, जुवेनाइल स्टेज, या तुम इसको जुवेनाइल कोनीफर्स बोलते हैं क्योंकि ये जनरली कोनीफर्स में ही मिलता है। कोनीफर्स वो जिनकी कैनोपी ना ऐसे ऐसे पेड़ होती है, ऐसे ऐसे पेड़ होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जुवेनाइल है मतलब बच्चे वाला है। अब बच्चे में तो रिप्रोडक्शन होगा नहीं ना, बट अगर हम चाहते हैं कि इसमें सीड लग जाए, ठीक है, मान लो इसी जुवेनाइल के पौधे में हम चाहते हैं कि क्या लग जाए, सीड लग जाए। क्या लग जाए बच्चों, इसमें सीड लग जाए, ऐसी बना दिए सीड। तो जल्दी से सीड बनाने के लिए एक जुवेनाइल प्लांट में क्या स्प्रे कर देना चाहिए, G A three, gibberellic acid. Gibberellic acid maturity पहले भी ला सकता है, मतलब अर्ली सीड प्रोडक्शन भी करा सकता है। क्या करा सकता है, अर्ली सीड प्रोडक्शन। तो लिख लेते हैं ये लाइन को। क्विकर मैच्योरिटी का मतलब है with the help of gibberellic acid it can cause early seed production, early seed production. तो ये सारा जिबलिक एसिड का है जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। एक और पॉइंट एनसीईआरटी में लिखा हुआ है बच्चों कि जिबलिक एसिड सेनिसेंस को, एजिंग को डिले करा सकता है। क्या करा सकता है, एजिंग को डिले करा सकता है। तो यहाँ पर लिख देते हैं डिले सेनिसेंस। ये दो चीजें डिले करा सकता है, राइपनिंग और सेनिसेंस। और एक और है, it can overcome, it can overcome genetic dwarfism. Dwarfism का मतलब क्या होता है बच्चों, ड्वार्फ मतलब बहुत छोटा प्लांट, और वो जेनेटिकली है, बचपन से है, उसका जीन ही खराब है। उसका क्या खराब है बच्चों, उसका जीन ही खराब है। जैसे मान लो ये है, एक प्लांट बनाते हैं, ये एक प्लांट है छोटा, This is genetically dwarf, genetically dwarf, ठीक है। अगर तुम इसको चाहते हो बड़ा करना, ठीक है, प्लांट को टॉल करना, तो भी हम किसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जिबलिक एसिड का। तो ये ड्वार्फ से क्या हो जाएगा, टॉल हो जाएगा। तो ये भी एक जिबलिक एसिड का काम है। तो सारा का सारा फंक्शन हमने इसी स्लाइड पर लिख लिया है। समझने के लिए हमने ये सारी चीज़ें एक्स्ट्रा बनाई हैं और नेक्स्ट पेज पे भी समझने के लिए वो सारी चीज़ें ड्रॉ की हैं। अल्टीमेटली आपने याद बच्चों ये वाली स्लाइड करनी है, ठीक है। क्या करनी है, ये वाली स्लाइड को ड्रॉ करना है। Okay next, okay next, so this was all about gibberellin. और थोड़े क्वेश्चंस कर लेते हैं बच्चों, ठीक है, क्वेश्चंस कर लेते हैं। हाँ, Plant Growth रेगुलेटर क्या है? ये सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंस है डिफरेंट केमिकल कॉम्पोजिशन के। ये कॉम्प्लेक्स है? नहीं, एनसीईआरटी में सिंपल लिखा हुआ है। ये सिंपल और कॉम्प्लेक्स है? नहीं, एनसीईआरटी में सिर्फ सिंपल है। The simple organic substances same नहीं, डाइवर्स। एनसीईआरटी लाइन है, नोट्स में भी लिखा है हमने, तो इसका सबसे पहला आंसर हो जाएगा बच्चों। Which of the following is not the function of gibberellic acid? Bolting कराता है, बिल्कुल कराता है। मैम ने बताया सेलिसेंस डिले कराता है, बिल्कुल कराता है। सीड जर्मिनेट कराता है, बिल्कुल कराता है। हाइड्रोटिक एंजाइम की सिंथेसिस करा करके। राइपनिंग कराता है, नहीं, राइपनिंग को तो डिले करा देता है, ठीक है। राइपनिंग के लिए आप पढ़ोगे बच्चों कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, इथाइलिन रिस्पॉन्सिबल होता है। तो यही वाला हो गया जो इसका फंक्शन नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों आगे, एपिकल डोमिनेंस। अच्छा, ये वाला तो क्वेश्चन अभी आपने पढ़ा नहीं है। हाँ, ability of plant to follow different pathway and produce different structure, ये हमने किसके अंदर पढ़ा था बच्चों, प्लास्टिसिटी, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल हमने क्या पढ़ा था, प्लास्टिसिटी का एग्जाम्पल क्या होता है, हेट्रोफिली, ठीक है। दो तरीके की हमने हेट्रोफिली पढ़ी थी, एक पढ़ी थी इन्वायरमेंट के लिए और एक हमने पढ़ी थी डेवलपमेंटल वाली, ठीक है। ओके सो बच्चों this was all about today's lecture, ठीक है। थक जाओ, बिल्कुल पॉज कर सकते हो जैसा मैम ने बताया है। नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, यहाँ तक पढ़ के आना। We will complete other three hormones along with some other topics. तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में बच्चों, तब तक के लिए bye bye and take care.